Hey everyone, my name is Gaurav, welcome to WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। आज के इस प्रोजेक्ट के अंदर हम बात करने वाले हैं voice assistant के बारे में कि हम Python के थ्रू voice assistant कैसे बना सकते हैं। ये सारी चीजें आज हम देखने वाले हैं। देखिए इसके अंदर कौन-कौन से मॉड्यूल्स हमारे लिए यहाँ पर जरूरी है जो काम आएंगे यहाँ पर, प्लस यहाँ पर एडिशनल मॉड्यूल्स जिनका हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, इन सभी के बारे में हम बात करेंगे। क्लियर? अब देखिए इसके साथ साथ देखिए यहाँ पर और भी मॉड्यूल ऐड कर सकते हैं आप यहाँ पर, तो वो सारे मॉड्यूल्स के बारे में भी मैं आपको बीच-बीच में बताता रहूंगा कि आप इन इन मॉड्यूल का भी आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो देखिए मॉड्यूल के थ्रू Python के अंदर हम यहाँ पर voice assistant कैसे बनाते हैं उसको देखते हैं। स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास सबलाइन टेक्स्ट एडिटर के अंदर जा रहे हैं। यहाँ पर मैंने क्या कर रखी है, एक Python की फाइल को क्रिएट कर रखा है। अब देखिए इसके अंदर कौन-कौन से मॉड्यूल की हमें जरूरत पड़ने वाली है मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ यहाँ पर। देखिए सबसे पहले यदि आपको voice assistant बनाना है तो voice assistant का क्या प्रोग्रामिंग होनी चाहिए, मतलब क्या काम होता है, पहले आप वो अपनी डिसाइड कर लीजिए। पहले यहाँ पर होता है कि आप अपने क्या करें, वॉइस से कमांड देना है आपको यहाँ पर, मतलब अपने वॉइस को कमांड देना है और उस कमांड को क्या करना है, टेक्स्ट के अंदर करना है। क्योंकि देखिए Python के अंदर आप कोई भी चीज यहाँ पर सर्च करते हैं, जैसे मैं सीधे सा बात करूँ यहाँ पर वेब सर्च करते हैं यहाँ पर, या फिर आप कोई प्रिंट करवाते हैं, तो उसके लिए आपको स्ट्रिंग की जरूरत पड़ती है। स्ट्रिंग इन द फॉर्म मतलब टेक्स्ट फॉर्मेट की जरूरत पड़ती है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको स्पीच टू टेक्स्ट की जरूरत पड़ेगी। क्लियर? अ, उसके लिए मैं बात करूं यहाँ पर, तो उसके लिए आपको क्या करना है, वॉइस रिकॉग्नाइजर आपके पास यहाँ पर बात करें, स्पीच रिकॉग्नाइजर की जरूरत पड़ने वाली है। क्लियर? अब दूसरा यहाँ पर बात करें, देखिए अब आपके पास यदि आप यहाँ पर केवल सर्च करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आउटपुट के अंदर केवल आपको सर्चिंग मिलेगा यहाँ पर। यदि आप वापस रिटर्न के अंदर कुछ लेके आना चाहते हैं, लेके आने का इन द सेंस मतलब आप क्या चाहते हैं कि आप उससे बात करें, आप उससे बातचीत करें, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, यहां पर टेक्स्ट टू स्पीच यूज करना पड़ता है। अब देखिए टेक्स्ट टू स्पीच यूज करने के लिए आप यहां पर पी वाई टी टी आपके पास एस एक्स मॉड्यूल का आप यहां पर क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। क्लियर? ये सारे जो मॉड्यूल्स हैं आप क्या करें, यहाँ पर इंपोर्ट कराएं। इंपोर्ट कराने के बाद आप क्या कर सकते हैं, इसके साथ यहाँ पर वर्क कर सकते हैं। क्लियर? तो ये मॉड्यूल है जो दो बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है जिसके ऊपर क्या कर सकते हैं आप काम कर सकते हैं। इसके अलावा यदि मैं बात करूं एडिशनल मॉड्यूल के बारे में, तो एडिशनल मॉड्यूल जैसे आप यहां पर क्या कर सकते हैं, Web Browser दे सकते हैं। आप यहां पर चाहें तो Pyjokes ले सकते हैं, जोक्स क्रिएट कर लगाने के लिए। आप यहां पर चाहें तो आप क्या कर सकते हैं, मेल भेज सकते हैं किसी को, तो उसके लिए एस एम टी पी आपके पास यहाँ पर यूज करना पड़ेगा। क्लियर? इसके अलावा और भी आप क्या कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मॉड्यूल को क्या कर सकते हैं, ऐड ऑन कर सकते हैं।
जैसे मैं बात करूं, यदि आपको वो यहाँ पर टाइमिंग से रिलेटेड काम करना है, टाइमिंग से रिलेटेड इन द सेंस मतलब आपको यहाँ पे बताना है कि अभी टाइमिंग क्या चल रहा है, yes exact on the run time में क्या टाइम है, डेट क्या चल रही है आज की, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको लेनी है आपके पास voice assistant के थ्रू। तो आप क्या कर सकते हैं, आप उसके अंदर डेट और टाइम मॉड्यूल का भी यूज कर सकते हैं। क्लियर? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स हैं जो आप यूज कर सकते हैं, लेकिन इनमें से जो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है वो आपके पास यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर एक तो स्पीच रिकॉग्नाइजर है और एक आपके पास है यहाँ पर Pyttsx। यहाँ पर बात करें तो वो क्या करता है, टेक्स्ट टू स्पीच में कन्वर्ट करता है। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं इन मॉड्यूल के साथ कि कैसे काम करना है, इनके अंदर कौन कौन सी क्वेरीज हमें लिखनी होती है, तो वो सब चीजें देखते हैं। क्लियर? तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इंपोर्ट कराऊंगा यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इंपोर्ट कीवर्ड का यूज करते हुए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, Pyttsx3, ये जो मॉड्यूल है हमारा, ये क्या करेगा, आपके पास यहाँ पर बात करें तो ये आपके पास जो टेक्स्ट है उस टेक्स्ट को क्या करेगा, स्पीच में कन्वर्ट करने का काम करेगा। तो ये हमने क्या किया, इंपोर्ट करा लिया अपने अंदर। क्लियर? उसके बाद मैं क्या कर रहा हूं, यहाँ पर आपके पास बात करें तो अगला मॉड्यूल यूज करूंगा मैं यहाँ पर स्पीच रिकॉग्नाइजर का। क्लियर? तो देखिए स्पीच रिकॉग्नाइजर को भी क्या करते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं यहाँ पर। तो स्पीच रिकॉग्नाइजर को कर रहा हूं यहाँ पर, तो यहाँ पर स्पीच रिकॉग्नाइजर का क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। अब देखिए स्पीच रिकॉग्नाइजर मॉड्यूल का भी आप यहाँ पर लगाना है आपको यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, स्पीच रिकॉग्नाइजर यूज कर रहा हूँ। ओके, स्पीच रिकॉग्नाइजर यहाँ पे यूज कर लिया। एक काम करते हैं, स्पीच रिकॉग्नाइजर आपके पास बहुत बड़ा नेम है तो इसका एक एलियास बना लेते हैं। तो मैं इसका एलियास बना लेता हूँ आपके पास यहाँ पर एस आर के नाम से। क्लियर? स्पीच और रिकॉग्नाइजर का मैंने क्या किया, एस आर आपके पास यहाँ पर एलियास बना लिया। ये स्पीच रिकॉग्नाइजर हमने क्या किया, मॉड्यूल ले लिया यहाँ पर। ओके, अब देखिए दूसरा यहाँ पे बात करते हैं, तो अब यहाँ पर आप जो भी एडिशनल मॉड्यूल लाना चाहें वो सारे मॉड्यूल ला सकते हैं। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे क्या करूंगा, वेब सर्च कराऊंगा यहाँ पर। तो वेब के अंदर आपका सर्चिंग करानी है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर Web Browser मॉड्यूल ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, Web Browser मॉड्यूल ले रहा हूँ यहाँ पर। ओके ओके, ये मैंने क्या किया, Web Browser मॉड्यूल ले लिया। अब Web Browser मॉड्यूल लेने के बाद अब हमें यहाँ पर आपके पास जो भी है रन टाइम के अंदर जो भी आपको टाइम देखना है, मतलब आपको बस यहाँ पर पूछना है कि टाइम क्या हो रहा है, टाइम क्या है, वो सब आपको पता करना है। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर डेट एंड टाइम मॉड्यूल कर सकते हैं। तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर इंपोर्ट करने वाला हूँ और यहाँ पे किसको इंपोर्ट करने वाला हूँ, डेट और टाइम को। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर डेट और यहाँ पे बात करें टाइम का जो मॉड्यूल है उसे यहाँ पर लगा दिया है। क्लियर? अब देखिए दो तीन मॉड्यूल मैंने लगा दिए हैं, एक और मॉड्यूल लगा लेते हैं यहाँ पर। आपके पास Pyjokes लग लेते हैं यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास इंपोर्ट करा रहा हूँ और इंपोर्ट किसको करा रहा हूँ, यहाँ पर देखिए Pyjokes को करा रहा हूँ।
ओके, तो ये मैंने क्या किया, आपके पास सारे मॉड्यूल ले लिए। इसके अलावा भी आप एडिशनल मॉड्यूल ले सकते हैं, जैसे S M T P module हो गए यहाँ पर, जो कि क्या करेगा, मेल सेंड करने के लिए काम आएगा। क्लियर। अब इसके अलावा यहाँ पर बात करें तो आप कुछ और भी मॉड्यूल्स का यूज कर सकते हैं। क्लियर। अब देखिए इस मॉड्यूल का यूज करने के बाद अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, आपका जो भी काम है उनको मैं क्या करूंगा, फंक्शन वाइज काम करवाऊंगा। देखिए क्यों, क्योंकि देखिए यहाँ पर Pyttsx का जो मॉड्यूल है, मतलब आप क्या कर रहे हैं स्पीच टू, यहाँ पर बात करें टेक्स्ट टू स्पीच वाला जो मॉड्यूल है यहाँ पर, इसके लिए आपके पास एक अलग क्वेरी चलती है। बात करें दूसरे यहाँ पर स्पीच रिकॉग्नाइजर के लिए, तो स्पीच रिकॉग्नाइजेशन के लिए भी एक अलग क्वेरी चलती है। तो वैसे इनकी क्वेरी जो होती है वो बहुत ही लार्ज होती है, तो मैं प्रोग्राम को सिस्टमेटिक रखने के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर फंक्शन का यूज करूंगा और फंक्शन के थ्रू मैं क्या करूंगा, काम कराऊंगा। क्लियर। अब ये फंक्शन कैसे लिखना है, क्या है यहाँ पर, इन सब के बारे में बात करते हैं यहाँ पर। क्लियर। तो देखिए फंक्शन कैसे बनाना है यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, डेफ नाम से एक फंक्शन बना रहा हूँ और डेफ नाम से फंक्शन, देखिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ पर स्पीच रिकॉग्नाइजर का बना रहा हूँ यहाँ पर फंक्शन। अब स्पीच रिकॉग्नाइजर का जो फंक्शन है आपको क्या बनाना है, जो भी आपको नेम देना है वो आप नेम दे सकते हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर बात करते हैं स्पीच रिकॉग्नाइजर के फंक्शन के लिए, तो स्पीच रिकॉग्नाइजर फंक्शन क्या करेगा, हमारे से केवल और केवल क्या लेगा, इनपुट लेगा, मतलब हमें यहाँ पर जो भी हम बोलेंगे वो लेगा यहाँ पर, और रिटर्न के अंदर हमें कुछ दे देगा यहाँ पर। क्लियर। ये सारी चीजें मैं आपको एक एक करके बताऊंगा यहाँ पर। अब देखिए इस फंक्शन का नाम रख लेते हैं, जैसे ये क्या कर रहा है, हम जो बोल रहे हैं स्पीच कर रहे हैं यहाँ पर, उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करेगा। तो एक काम करते हैं, टेक्स्ट नाम दे देते हैं, एसपी टेक्स्ट नाम दे देते हैं यहाँ पर। तो देखिए ये मैंने क्या नाम दिया यहाँ पर, एसपी यहाँ पर दिया और यहाँ पर मैंने दिया टेक्स्ट। ओके, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, एसपी टेक्स्ट नाम से क्या किया, एक फंक्शन बना लिया है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, एक वेरिएबल लेने वाला हूँ जिसे हम बोलते हैं, यहाँ पर बात करें एक ऑब्जेक्ट। इस ऑब्जेक्ट के अंदर हम क्या करने वाले हैं, आपके पास देखिए स्पीच रिकॉग्नाइजर वाला जो आपके पास यहाँ पर मॉड्यूल है, इसके अंदर क्या होती है, क्लास होती है। यहाँ पर बात करें, यस, एक रिकॉग्नाइजेशन की क्लास होती है जो हम जो भी बोलते हैं उसको क्या करती है, कैच करती है हमारे माइक्रोफोन से। क्लियर। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले उस क्लास को कॉल करना है। उस क्लास को कॉल करने के लिए मुझे ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत पड़ेगी, तो मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। ऑब्जेक्ट इन द सेंस मतलब एक वेरिएबल बनाना है मुझे यहाँ पर, तो एक वेरिएबल बना लेते हैं। तो देखिए वेरिएबल बना लेता हूँ यहाँ पर आपके पास, यहाँ पर ओके, अब मैंने यहाँ पर वेरिएबल बना दिया है। यहाँ पर देखिए रिकॉग्नाइजर के नाम से मैंने क्या किया, एक वेरिएबल बना लिया जिसे हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट। अब इस ऑब्जेक्ट के अंदर मैं बात करूं, देखिए कैसे काम करना है। तो हमने देखिए स्मॉल एस आर के नाम से हमने क्या किया है, यहाँ पर मॉड्यूल का नाम रखा है। तो सबसे पहले देखिए मॉड्यूल का नाम आएगा, फिर उसके बाद आएगा डॉट, अब इसके बाद आएगी क्लास। देखिए क्लास के अंदर बात करूं यहाँ पर, तो क्लास आपके पास होती है रिकॉग्नाइजिंग। ओके, तो यहाँ पर मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं, आपके पास रिकॉग्नाइजर क्लास को यहाँ पे बुला रहा हूं।
क्लियर। तो ये मैंने क्या किया, रिकॉग्नाइजर क्लास को बुला लिया। ओके, अब रिकॉग्नाइजर के बाद में मैं बात करूं यहाँ पर, तो अब क्या करने वाला है हम यहाँ पर विद के थ्रू हम क्या करेंगे, यहाँ पर माइक्रोफोन के थ्रू, जैसे हमारे लैपटॉप के अंदर क्या है, यहाँ पर एक माइक्रोफोन होता है जो हमारी वॉइस को यहाँ पर क्या करता है, कैप्चर करता है। तो हम क्या करेंगे, उस माइक के थ्रू हम क्या करेंगे, हम आगे का जो फंक्शन है वो काम कराएंगे। तो यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, विद के थ्रू मैं क्या कर रहा हूँ, एस आर डॉट यहाँ पे यूज कर रहा हूँ किसको, माइक्रोफोन को। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, माइक्रोफोन लिख दिया यहाँ पर। ओके, क्योंकि हम यहाँ पर माइक्रोफोन के थ्रू काम कराने वाले हैं। तो ये मैंने क्या किया, माइक्रोफोन फंक्शन को बुला लिया है यहाँ पर। माइक्रोफोन फंक्शन को लेने के बाद एस करके यहाँ पे लगा दिया है सोर्स, मतलब आपका जो भी सोर्स से डेटा आएगा वो हम ले लेंगे यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पे मैंने लगा दिया सोर्स। ओके, ये मैंने यहाँ पे किया है। अब सोर्स लगाने के बाद अब आगे की बात करते हैं यहाँ पर कि जैसे ही ये प्रोग्राम रन होगा तो रन होने पर सबसे पहले मुझे एक इंस्ट्रक्शन मिलना चाहिए कि कब मुझे बोलना है। क्लियर, ऐसा तो है नहीं कि आपने प्रोग्राम रन किया और रन करते आपने बोलना स्टार्ट कर दिया, नहीं, आपको एक यहाँ पर एक इंस्ट्रक्शन आना चाहिए क्लियर, जिसके बाद में आप क्या करें, उसको बोलें और बोलने के बाद आप क्या करें, जो भी काम है वो आप काम कर सकें। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर बोलना है तो बोलना कब है, तो उसके लिए हमें एक प्रिंट स्टेटमेंट मिल जाना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, एक प्रिंट स्टेटमेंट बोलूंगा जिसके ऊपर क्या करेगा, हमारा माइक्रोफोन स्टार्ट होते ही हम एक मैसेज मिल जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, स्पीक करेंगे, मतलब हम जो भी बोलेंगे वो क्या करेगा, वो रिकॉर्ड कर लेगा। क्लियर, तो यहां पर बात कर लेते हैं सबसे पहले कि कैसे काम करेगा यहां पर। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूं, यहां पर एक प्रिंट करके मैसेज पास करा देता हूं और मैसेज के अंदर जो भी आप देना चाहें वो दे सकते हैं यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर दे रहा हूँ लिसनिंग, मैंने क्या दिया यहाँ पर, नाम देते हैं यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर क्या दे दिया, लिसनिंग दे दिया यहाँ पर कि यस आप यहाँ पर लिसन कर रहा है यहाँ पर माइक्रोफोन। अब उसके बाद में आप जो भी काम कर रहे हैं, मतलब जो भी बोल रहे हैं वो रिकॉर्ड कर लेंगे और रिकॉर्ड करने के बाद काम करेंगे। अब देखिए जब भी आप बोल रहे हैं यहाँ पर तो बोलते वक्त आपके पास आसपास में नॉइज भी आ सकती है। यस, आपका माइक्रोफोन है, माइक्रोफोन के साथ साथ वो नॉइज को भी कैप्चर कर सकता है। तो अब हमें क्या करना है, इसकी नॉइज को कैंसिल करना है, ये हमें ध्यान रखना है। यदि हम नॉइज को कैंसिलेशन नहीं करेंगे तो वो नॉइज भी साथ ले लेगा यहाँ पर, और नॉइज भी साथ लेने के बाद हमें क्या देगा, आउटपुट के अंदर एरर दे सकता है या कुछ और भी दे सकता है यहाँ पर। बट हम चाहते हैं कि हम यहाँ पर नॉइज को रिमूव करें, तो आप यहाँ पर नॉइज को हटा सकते हैं यहाँ पर। अब देखिए नॉइज को कैसे हटाना है, जरा बात करते हैं यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले मैं बात करूंगा यहाँ पर, देखिए आपने जो यहाँ पर वेरिएबल बनाया है तो वो क्या बनाया है, रिकॉग्नाइजर वेरिएबल बना लिया है यहाँ पर। अब रिकॉग्नाइजर वेरिएबल बनाने के बाद मैं यहाँ पे बात करूंगा डॉट एडजस्ट के लिए कि हम यहाँ पे करेंगे एडजस्ट करेंगे, यहाँ पर एडजस्ट करेंगे, एडजस्ट, फिर उसके बाद आपको लगाना है अंडरस्कोर, फिर लगाना है फोर, फिर अंडरस्कोर, फिर आपके पास यहाँ पे लगाना है एडमिट।
ओके, ये लगा दिया। उसके बाद अंडरस्कोर, फिर आपके पास क्या आएगा, यहाँ पर नॉइस आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है आपके पास यहाँ पर नॉइस के आपके पास क्या है, सिंटेक्स है कि आप नॉइस को ऐसे हटा सकते हैं। अब इसके अंदर नॉइस किसकी हटानी है, तो सोर्स की नॉइस हटानी है आपको यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे क्या डालूंगा, सोर्स डाल देता हूँ, क्लियर। तो ये मैंने क्या दे दिया, यहाँ पर सोर्स दे दिया कि ये मेरे सोर्स की जो नॉइस है वो यहाँ से करेगा, क्लियर। अब उसके बाद में बात करते हैं यहाँ पर कि अब जो है वो ऑडियो के नाम से हम एक वेरिएबल बनाएंगे जिसके अंदर हमारे पास क्या होगा, सोर्स से जो भी डेटा आएगा, मतलब हम जो भी बोल रहे हैं सोर्स का जो भी डेटा आ रहा है हमारे पास, वो क्या करेगा, यहाँ पर लिसन करेगा, मतलब हमारा माइक्रोफोन लिसन करेगा। तो मुझे यहाँ पर किसकी जरूरत पड़ेगी, लिसन फंक्शन की जरूरत पड़ेगी। तो मैं लिसन फंक्शन बना लेता हूँ यहाँ पर। तो मैं पहले क्या कर रहा हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ यहाँ पर, ओके। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, ऑडियो के नाम से क्या किया, एक वेरिएबल बना लिया। और वेरिएबल बनाने के बाद अब मैं क्या करूंगा, देखिए हमारा जो मेन क्लास है, क्लास कौन सी है, यहाँ पर क्लास का वेरिएबल कौन सा है, रिकॉग्नाइजर है, तो हम इसी का यूज करेंगे, ओके। तो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ रिकॉग्नाइजर डॉट, उसके बाद देखिए यहाँ पर लगाएंगे लिसन फंक्शन जो कि हमारे सुनने का काम करेगा। तो यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ लिसन, आपके पास यहाँ पर बात करें फंक्शन, और लिसन किसका करना है, सोर्स का करना है हमें काम यहाँ पर। तो मैंने लगा दिया सोर्स, क्लियर। यहां तक हमने क्या किया, यहाँ पर हमने क्या किया, अभी तक सुना है यहाँ पर, क्लियर। तो अब देखिए यहां तक हमारे पास हो चुका है। अब ये जो भी डेटा है वो लिसन हो चुका है। लिसन होने के बाद अब हमारा जो डेटा है उसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर रीड करेंगे। अब देखिए यहाँ पर दो तरीके से हो सकता है। पहला, यहाँ पर बात करें, आप यहाँ पर कोई डेटा बोल रहे हैं, मतलब आपने जो भी यहाँ पर स्पीक किया है वो डेटा रिकॉर्ड कर लिया है, रिकॉर्ड करके आपको दे दिया है टेक्स्ट format के अंदर। दूसरा, यदि आपका जो डेटा है वो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ, मतलब आपने कोई स्पीक नहीं किया, कोई भी स्पीक नहीं किया, तो यहाँ पर आपका कोई भी यहाँ पर इनपुट नहीं आया है, तो वो यहाँ पर टेक्स्ट format के अंदर बात करें तो कोई भी टेक्स्ट आपके पास नहीं आना चाहिए। तो उसमें भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर केसेस बना सकते हैं। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर ट्राई एंड एक्सेप्ट लगाने वाला हूं। और ट्राई एक्सेप्ट क्यों लगाऊंगा यहाँ पर, क्योंकि देखिए यदि आप स्पीक करते हैं तो स्पीक क्या होगा, यहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएगी, और रिकॉर्ड होने के बाद मैं बात करूं यहाँ पर तो मुझे एक टेक्स्ट format के अंदर मिल जानी चाहिए, पहला चीज है यहाँ पर। दूसरी चीज यहाँ पर बात करें, यदि हम यहाँ पर कुछ भी नहीं बोलते, यदि ये सुनता भी नहीं है यहाँ पर, तो उसके बाद में हमारे पास क्या होना चाहिए, यहाँ पर बात करें तो आपके पास लिखना आना चाहिए यस, यहाँ पर could not understand, या कुछ भी आप मैसेज पास करवा सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करें, ट्राई एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि यदि आपके पास यहाँ पर नहीं सुनता है ये, तो ये क्या दे देगा आपको, यहाँ पर एक एरर दे देगा। और हम चाहते हैं यहाँ पर आपके पास एरर थ्रो ना हो, और एरर थ्रो ना हो तो हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पर एक्सेप्शन हैंडलिंग को लगाना पड़ता है एरर को जंप कराने के लिए, या फिर आपको करना है एरर को रिजॉल्व करने के लिए, क्लियर। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक्सेप्शन हैंडलिंग का यूज करेंगे। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ट्राई एक्सेप्ट का यूज करूंगा।
ओके, तो मैं क्या कर रहा हूँ, ट्राई एक्सेप्ट कर रहा हूँ। अब देखिए ट्राई के अंदर क्या देने वाले हैं, जरा बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले देखिए यदि आपका डेटा जो है वो रिकॉर्ड हो चुका है तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, प्रिंट कर दूंगा। और प्रिंट के अंदर देखिए मैं क्या लगाऊंगा यहाँ पर आपके पास रिकॉग्नाइजिंग, बस आपके पास यहाँ पर रिकॉग्नाइजिंग लगा देंगे ताकि हमें पता चल सके कि हाँ हमारा डेटा जो है वो आपके पास रिकॉर्ड हो चुका है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, यहाँ पर रिकॉग्नाइजिंग लगा दूंगा यहाँ पर। ओके, रिकॉग्नाइजिंग लगा दिया मैंने यहाँ पर। ओके, रिकॉग्नाइजिंग लगा दिया मैंने यहाँ पर। ओके, अब रिकॉग्नाइजिंग लगाने के बाद अब बात करते हैं यहाँ पर कि मेरा जो डेटा आया है वो डेटा आपके पास क्या होना चाहिए, एक वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाना चाहिए। अब देखिए वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाना चाहिए तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, यहाँ पर हमारा जो भी ऑडियो आया है वो ऑडियो रिकॉग्नाइज होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल बनाएंगे, उस वेरिएबल के अंदर हमारा डेटा डाल देंगे। अब वेरिएबल आप कुछ भी बना सकते हैं, तो वेरिएबल बना लेता हूं यहाँ पर आपके पास यहाँ पर डेटा के नाम से कि हाँ जो मेरा यहाँ पर आ चुका है, मतलब हमने जो भी बोला है वो डेटा आपके पास रिकॉर्ड हो चुका है। अब देखिए डेटा आ चुका है, उसके बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ पर आपके पास जो रिकॉग्नाइजर है इसके अंदर एक फंक्शन लगाऊंगा। यहाँ पर क्या लगाने वाला हूँ, यहाँ पर आपके पास बात करें रिकॉग्नाइज का फंक्शन लगाने वाला हूँ यहाँ पर। और रिकॉग्नाइज कैसा, गूगल रिकॉग्नाइज लगाने वाले हैं, क्लियर। अब देखिए यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास यहाँ पर रिकॉग्नाइज लगा रहा हूँ यहाँ पर। ओके, और रिकॉग्नाइज के अंदर मैं बात करूँ यहाँ पर तो यहाँ पर क्या करूंगा, गूगल का लगा दूंगा यहाँ पर। गूगल रिकॉग्नाइज का हम क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। ओके, और गूगल रिकॉग्नाइज कहाँ से कर रहे हैं, ऑडियो का जो डेटा है। तो यहाँ पर मैं क्या लगाऊंगा आपके पास यहाँ पर ऑडियो लगा देता हूँ, क्लियर। ये मेरा डेटा आ चुका है। अब देखिए एक बार के लिए हम क्या करते हैं, इतना ही वर्क करते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं, इसका आउटपुट देख लेते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे कर रहा हूँ प्रिंट फंक्शन लगा रहा हूँ और प्रिंट फंक्शन करके यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, डेटा को क्या कर रहा हूँ, प्रिंट करा देता हूँ। मतलब जो डेटा जो भी हमारे पास आया है वो हमारे पास क्या हो जाए, प्रिंट हो जाए यहाँ पर। ये मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ यहाँ पर। ओके, और देखिए एक्सेप्शन हैंडलिंग के अंदर बात करें तो एक्सेप्शन हैंडलिंग के अंदर देखिए एक्सेप्शन के अंदर मैं क्या करूंगा, जो हमारी एरर आने वाली है वो एरर यहाँ पर लिख देते हैं। तो एरर कौन देगा यहाँ पर, एस आर डॉट आपके पास अननोन सोर्स यहाँ पर लगा लेते हैं। अननोन सोर्स से कोई भी एरर आ रही है, मतलब आपने कोई भी यहाँ पर लिसन नहीं किया है इस माइक्रोफोन ने, यहाँ पर कोई भी आपने स्पीक नहीं किया है यहाँ पर, क्लियर। तो वो हमें क्या देगा, यहाँ पर एक एरर देगा, तो वो एरर भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एरर लगा रहा हूँ यहाँ पर कौन सी, अननोन सोर्स वाली। ओके, तो यहाँ पर आपके पास क्या आएगा, यहाँ पर अननोन, आपके पास यहाँ पर सोर्स से जो भी एरर आई है तो अननोन यहाँ पर लगा रहा हूँ वैल्यू। ओके, यहाँ पर एरर लगा रहा हूँ अननोन वैल्यू, आपके पास यहाँ पर एरर, तो अननोन वैल्यू क्या लगा रहा हूँ यहाँ पर एरर लगा रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमने क्या दिया यहाँ पर आपके पास एरर दे दी है। अब देखिए इस एरर के अंदर बात करें तो हम क्या करेंगे, एक मैसेज दे देंगे और मैसेज के अंदर बात करूँ यहाँ पर दे रहा हूँ प्रिंट, और प्रिंट के अंदर देना चाहें आप जो भी देना चाहें तो मैं लिख दूंगा यहाँ पर प्रिंट के अंदर आपके पास नॉट अंडरस्टैंडिंग, मतलब यहाँ पर आपके पास कोई भी अंडरस्टैंड नहीं हुआ यहाँ पर।
तो मैं लगा रहा हूँ यहाँ पर बात करें देखिए नॉट और उसके बाद लगा रहा हूँ यहाँ पर अंडरस्टैंड। ओके, तो यहाँ तक हमने क्या किया है, यहाँ पे मैं बात करूँ तो इस फंक्शन के अंदर हमने क्या किया है, आपका जो स्पीच टू टेक्स्ट आपके पास आया है वो हमने बना लिया है। एक बार इसका टेस्ट करके देख लेते हैं कि यस ये हमारे पास किस तरह से वर्क कर रहा है। तो एक काम करते हैं, इसकी कॉलिंग बना लेता हूँ यहाँ पर। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसकी कॉलिंग बना लेते हैं। कॉलिंग के लिए यहाँ पर देखिए आपके पास क्या कर रहा हूँ, एस पी टेक्स्ट को यहाँ पर बुला रहा हूँ कॉल फंक्शन के लिए, क्लियर, कि ये हमें क्या करेगा, यहाँ पर कॉल करेगा। तो ये फंक्शन मैंने क्या किया है, यहाँ पर बात करें पूरा का पूरा सेव कर दिया, प्रोग्राम को सेव कर दिया है। यहाँ पर सबसे पहले क्या होगा, रिकॉर्ड करेगा, देन आपके पास आउटपुट आएगा और सेव करने के बाद टेस्ट कर लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर टेस्ट करें voice assistant के अंदर और एंटर करता हूँ यहाँ पर हे गाइस, देखिए हे गाइस आपके पास यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है यहाँ पर। ओके, एंड देन बात करें यहाँ पर एक और बार ट्राई कर लेते हैं यहाँ पर हेलो, आपके पास हेलो भी लिखा हुआ आ चुका है। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर बात करें हम जो भी बोल रहे हैं यहाँ पर वो क्या कर रहा है, ऑटोमेटिकली क्या कर रहा है, टेक्स्ट के अंदर कन्वर्ट कर रहा है। तो यहाँ तक हमारा फंक्शन बन चुका है यहाँ पर और हमारे पास काम भी कर रहा है यहाँ पर। ओके, तो मैं यहाँ पर इसके डेटा को क्लियर करता हूँ और वापस हमारे फंक्शन के अंदर चलते हैं। तो यहाँ पर अभी तक मैंने क्या बनाया, स्पीच टू टेक्स्ट बनाया है यहाँ पर। अब एक और फंक्शन बना लेते हैं जिसके अंदर हम बात करेंगे कि हमारे जो भी यहाँ पर बोल रहे हैं, मतलब यहाँ पर जो भी आपका यहाँ पर आया है टेक्स्ट format के अंदर, उसको यदि स्पीच करवाना है, मुझे बुलवाना है यहाँ पर अपने सिस्टम के थ्रू, तो उसको कैसे बुलाया जा सकता है, तो वो यहाँ पर देख लेते हैं। क्लियर, तो यहाँ पर स्टार्ट करें उसके लिए। तो देखिए मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ पर और डेटा जो भी आया है उसको अभी तक केवल प्रिंट के लिए रख लेते हैं यहाँ पर एज फॉर्मेलिटी। फिर उसके बाद बाद में हम यहाँ पर जो भी लगाना चाहें, देखिए फंक्शन बना रखा है, फंक्शन हमारे चार चार टाइप के होते हैं, तो उसमें से जो भी हमें जरूरत पड़ेगी तो हम इसके अंदर मॉडिफाई कर लेंगे। क्लियर, अब देखिए मैं दूसरा यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक और यहाँ पर फंक्शन बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं क्या करने वाला हूँ, यूज करने वाला हूँ आपके पास यहाँ पर टेक्स्ट टू स्पीच के लिए। क्लियर, बना लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर मैं कर रहा हूँ, देखिए डेफ कीवर्ड का यूज कर रहा हूँ और डेफ कीवर्ड का यूज करने के बाद अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, ओके देख लेते हैं यहाँ पर। देखिए मैं डेफ कीवर्ड का यूज कर रहा हूँ, डेफ कीवर्ड के बाद अब आप इसका जो भी नाम रखना चाहें वो रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर देखिए इसका नाम रखना चाहूंगा यहाँ पर स्पीच, ओके, कि ये जो है मेरा फंक्शन वो कौन सा है, यहाँ पर स्पीच है और स्पीच टू टेक्स्ट है, तो स्पीच टी और एक्स कर देता हूँ। ठीक है, तो ये हमने क्या किया, यहाँ पर इसका फंक्शन का नाम बना दिया। ओके, तो जो भी चाहे आप यहाँ पर रख सकते हैं नेम। ओके, अब देखिए इसके लिए क्या क्वेरी लिखनी है और कैसे बनाना है तो वो देख लेते हैं यहाँ पर। देखिए सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, ऑब्जेक्ट मतलब एक वेरिएबल बनाएंगे जिसके अंदर हम क्या करेंगे, क्लास कॉल करेंगे। अभी क्लास कैसे कॉल करनी है उसको भी जरा देख लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले आप जो भी वेरिएबल बनाना चाहें, तो देखिए बेसिकली मैं बात करूं यहाँ पर आपके पास यहाँ पर इंजन नाम से मैंने क्या किया, यहाँ पर एक वेरिएबल बना लिया जिसको मतलब हमारा ऑब्जेक्ट है।
इस ऑब्जेक्ट के थ्रू हम क्या करेंगे, हमने जो आपके पास यहाँ पे मॉड्यूल इंपोर्ट किया था, और देखिए इसके लिए कौन सा मॉड्यूल यहाँ पे इंपोर्ट किया है, यहाँ पर P Y T T S X T three जो है मॉड्यूल इंपोर्ट किया था। इसकी जो क्लास है उसको हम बुलाएंगे, ठीक है। तो उसको हम बुला लेते हैं क्लास को। तो सबसे पहले देखिए क्या आता है, मॉड्यूल नेम, फिर आपके पास क्लास आती है यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं मॉड्यूल नेम बनाता हूँ। तो मॉड्यूल हमारे पास कौन सा है यहाँ पर, पी वाई, यहाँ पे बात करें एस एक्स थ्री आपके पास है यहाँ पर, ओके। फिर इसका डॉट और यहाँ पे इनिट, इनिट नाम का आपके पास क्या है, यहाँ पर बात करें आपके पास यहाँ पे इनिट नाम का क्लासेस है। अब इस क्लास के अंदर हम जितने भी फंक्शंस हैं उनको हम एक एक करके यूज करेंगे, जिसके थ्रू हम क्या करेंगे, डेटा को गेट करेंगे और उसके बाद स्पीक करेंगे। क्लियर। तो सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पर, तो आपके पास जो टेक्स्ट है उस टेक्स्ट को स्पीच में करवाना है। तो स्पीच में करवाने के आपके पास यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे पर्सन हो सकते हैं। पर्सन इन द सेंस मैं बात करूं यहाँ पर, तो देखिए हमारे जो सिस्टम है उस सिस्टम के अंदर डिफॉल्ट के अंदर मैं बात करूं तो डिफॉल्ट के अंदर हमारे पास क्या होती है, यहाँ पर आपके पास दो वॉइस होती है। पहला होता है यहाँ पर मेल वॉइस, दूसरी होती है फीमेल वॉइस। क्लियर। अब आप यहाँ पर दोनों में से जो भी चॉइस को लेना चाहें, जो भी वॉइस को लेना चाहें, वो वॉइस आप ले सकते हैं। क्लियर। आप यहाँ पर मेल वॉइस को भी ले सकते हैं, आप चाहें तो फीमेल वॉइस को भी यहाँ पर क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। यहाँ पर दो आपके पास सिस्टम डिफॉल्ट आपके पास बात करें वॉइस देता है। यदि आप चाहें तो आप क्या कर सकते हैं, अपने वॉइस यहाँ पर और भी वॉइस को ऐड ऑन कर सकते हैं, अलग अलग डिफरेंट टाइप के वॉइस को ऐड कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है करेगा यहाँ, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर बात करें तो आपको यहाँ पर वो जो वॉइस है वो डाउनलोड करनी पड़ेगी और अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल करानी पड़ेगी। क्लियर। उसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आपके पास डिफरेंट डिफरेंट आपके पास यूज कर सकते हैं। बट मैं बात करूं यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको दो डिफरेंस वॉइस मिलते हैं यहाँ पर, पहली मेल और दूसरी फीमेल। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर मेल और फीमेल दो वॉइस तो आ चुकी है, बट इन वॉइस के अंदर भी आपके पास यहाँ पर आप इनके वॉल्यूम को सेट कर सकते हैं। मतलब आप कितना यहाँ पर ज़्यादा यहाँ पर बुलवाना है, मतलब यहाँ पर वॉल्यूम कितना रखना है, वॉल्यूम कम करना है, ये सारी सेट प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। इसके साथ साथ मैं बात करूँ यहाँ पर तो इनकी स्पीड को भी सेट कर सकते हैं। जैसे यदि कोई यहाँ पर वॉइस मतलब बोल रहा है यहाँ पर, जैसे आपने किसी को स्पीक कराया, मतलब मेल वॉइस को यहाँ पे यूज किया है, तो मेल वॉइस के अंदर आपके पास बात करें तो स्पीड बहुत फास्ट है, तो आप क्या कर सकते हैं, स्पीड को कम करवा सकते हैं। क्लियर। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो लगा सकते हैं, तो मैं उन्हीं प्रॉपर्टीज को पहले लगवाऊंगा यहाँ पर, ताकि हमें यहाँ पर जो भी हमारा इनपुट आए यहाँ पर वो क्लियर सुनाई दे। क्लियर, ओके। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्पीड को भी कम करेंगे, प्लस यदि वॉल्यूम को हमें इंक्रीज करना होगा तो हम यहाँ पर वॉल्यूम को भी इंक्रीज एंड डिक्रीज करेंगे। क्लियर। तो देखिए कैसे लगाते हैं यहाँ पर, उसको जरा समझ लेते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, प्रॉपर्टीज लगाऊंगा। ओके, तो प्रॉपर्टी के अंदर क्या करेंगे, पहले प्रॉपर्टी को गेट करेंगे वेरिएबल के अंदर, फिर उसके बाद क्या करेंगे, सेट करेंगे उसी प्रॉपर्टी को। क्लियर। तो करें स्टार्ट यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, देखिए वॉइस नाम से यहाँ पर वेरिएबल बना लेता हूँ। वॉइस नाम से क्या कर रहा हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ। अब देखिए वॉइस नाम से वेरिएबल बनाने के बाद अब बात करते हैं यहाँ पर, तो देखिए इंजन हमने क्या किया है, यहाँ पर बात करें एक वेरिएबल डिफाइन कर लिया है, इंजन से ही हम क्या करेंगे, प्रॉपर्टी को गेट करेंगे।
तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर इंजन से क्या कर रहा हूँ, आपके पास प्रॉपर्टी को गेट कर रहा हूँ। तो इंजन डॉट यहाँ पे लगाऊँगा गेट, यहाँ पे बात करें तो प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ पे जो फंक्शन है गेट प्रॉपर्टी, गेट आपका स्मॉल में आएगा, मतलब जी स्मॉल में आएगा, और प्रॉपर्टी का पी जो है वो क्या आएगा यहाँ पर कैपिटल में आएगा। क्लियर। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर प्रॉपर्टी लगा रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो मैंने गेट प्रॉपर्टी लगा दी है। अब गेट प्रॉपर्टी के अंदर हम क्या करेंगे, वॉइस की जो प्रॉपर्टी है, मतलब जो भी वॉइस हमारे पास बोली जाए यहाँ पर करनी है, मतलब वॉइस को चेंजेस करना है, उसकी प्रॉपर्टी लगाएँगे यहाँ पर। तो आपके पास देखिए यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, आपके पास बात करें तो वॉइसेस दे रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो मैंने दे दिया यहाँ पर वॉइसेस आपके पास। क्लियर। उसके बाद इस प्रॉपर्टी को सेट करेंगे। क्लियर। तो हम क्या करेंगे, इंजन के थ्रू सेट प्रॉपर्टी करेंगे। अब देखिए मैं सबसे पहले क्या करूंगा, यहाँ पर इंजन, फिर लगाऊंगा डॉट, उसके बाद लगाऊंगा यहाँ पर सेट, और सेट के अंदर क्या करेंगे, यहाँ पर प्रॉपर्टी। क्लियर। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, सेट प्रॉपर्टी लगा रहा हूँ यहाँ पर। ओके, सो सेट यहाँ पे यूज करूंगा, यहाँ पर किसकी प्रॉपर्टी का यूज करूंगा यहाँ पर। ओके, तो मैंने लगा दिया सेट प्रॉपर्टी। अब सेट प्रॉपर्टी के अंदर हम क्या लगाने वाले हैं, सबसे पहले यहाँ पर करेंगे मेल वॉइस और फीमेल वॉइस दोनों में आपको क्लियर कर दूंगा यहाँ पर। और उसके बाद हम क्या करेंगे, स्पीड को भी देखेंगे यहाँ पर। तो पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं मेल फीमेल वॉइस को हम कैसे चेंज कर सकते हैं। क्लियर। तो सेट प्रॉपर्टी लगाए, उसके बाद आपको क्लोन लगाना है, उसके बाद क्या लगाना है, वॉइस लगाना है यहाँ पर। देखिए एक चीज का ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आप यहाँ पर वॉइस ही लगाइएगा। देखिए वैसे तो वेरिएबल आपने वॉइसेस लिया, लेकिन आप क्या करेंगे, वॉइस लगाइएगा यहाँ पर, क्योंकि वॉइसेस के अंदर आपके पास दो डिफरेंट डिफरेंट वॉइस आती है, लेकिन हमें केवल उसकी एक वॉइस ही चाहिए, केवल एक वॉइस को हमें चाहिए यहाँ पर। क्लियर। तो वो वॉइस ले सकते हैं यहाँ पर बात करें तो देखिए यहाँ पर बात करें तो कॉमा लगाता हूँ यहाँ पर, और फिर क्या लगाता हूँ, वॉइसेस लगा देता हूँ यहाँ पर, क्योंकि वॉइसेस के अंदर आपके पास क्या है, दो वॉइसेस है यहाँ पर, उनमें से केवल एक वॉइस ही है। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, क्या कर रहे हैं, देखिए यहाँ पर हम उसके इंडेक्स नंबर के थ्रू गेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे इंडेक्स नंबर लगाता हूँ डॉट जीरो, फिर उसके बाद यहाँ पर डॉट आईडी लगा देता हूँ। क्लियर। ये लगाया मैंने यहाँ पर। अब जरा यहाँ पे फिर से ढंग से समझिएगा, यहाँ पर देखिए जीरो लगाने पर आपके पास क्या आएगी, यहाँ पर मेल वॉइस आएगी, यहाँ पर वन लगाने पर आपके पास क्या आएगी, यहाँ पर फीमेल वॉइस आएगी। देखिए यदि मैं अपने सिस्टम के अंदर बात करूँ तो अभी मेरे जो सिस्टम है उसके अंदर हमारे पास तीन वॉइस है, एक मेल है और दो फीमेल वॉइस है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर जीरो, वन एंड टू दोनों के साथ काम कर सकता हूँ यहाँ पर, लेकिन अभी मैं केवल जीरो के साथ ही काम करूंगा यहाँ पर मेल वॉइस के अंदर। मैं आपको फीमेल वॉइस भी बताऊंगा कि फीमेल वॉइस कैसे चेंज की जा सकती है यहाँ पर, वो भी देखेंगे यहाँ पर। क्लियर। ये लगाने के बाद हम क्या करेंगे, अब इसकी, इसकी जो स्पीड है उसको कम करेंगे यहाँ पर। तो स्पीड को कम करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या करते हैं, रेट नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ, मतलब इसकी रेट को कम करना है, स्पीड कम करनी है, तो मैंने रेट नाम से एक वेरिएबल बना लिया। रेट नाम से वेरिएबल बनाने के बाद वापस वही इंजन से थ्रू क्या करेंगे, गेट प्रॉपर्टी रेट की, और उसके बाद क्या करेंगे, सेट प्रॉपर्टी।
क्लियर। तो यहाँ पे देखिए मैं लगा रहा हूँ इंजन और फिर लगा रहा हूँ डॉट और क्या कर रहा हूँ गेट प्रॉपर्टी, और गेट प्रॉपर्टी के अंदर मैं पास करा देता हूँ किसको, रेट को। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, रेट पास करा दिया यहाँ पर कि भाई रेट की जो भी है प्रॉपर्टी वो हमें मिल जाए यहाँ पर। फिर उसके बाद करेंगे सेट प्रॉपर्टी, तो सेट कौन करेगा यहाँ पर, इंजन यहाँ पर लगाया, फिर उसका डॉट, फिर लगाया मैंने सेट और उसके बाद लगा दिया मैंने प्रॉपर्टी। क्लियर। अब सेट प्रॉपर्टी के अंदर हम क्या करने वाले हैं, एक तो रेट को पास कराएंगे, तो ये मैंने लगा दिया यहाँ पर रेट, उसके बाद मैंने लगाया कॉमा, उसके बाद लगा दिया मैंने 150। देखिए यदि आप यहाँ पर लगाना चाहें तब भी वेल एंड गुड है, यदि आप नहीं लगाना चाहें तब भी आपका काम चलेगा यहाँ पर। देखिए यदि आप यदि रेट को लगाते हैं यहाँ पर तो आप रन टाइम के अंदर क्या कर सकते हैं, यहाँ पर उसकी स्पीड को स्लो कर सकते हैं। जैसे यदि आपका जो यहाँ पर आपका स्पीच कर रहा है यहाँ पर जो भी जिस वॉइस के अंदर वो बहुत ही फास्ट बोल रहा है, तो रेट के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, उसको कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, यहाँ पर रेट दे दी, मतलब यहाँ पर आप चाहें 150 जो मैंने यहाँ पर दिया है इसे आप कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, एज यूजर है आपके पास यहाँ पर। ओके, देखिए यहाँ पर यदि ये नहीं भी देना चाहें तो डिफॉल्ट के अंदर जो आपको स्पीड मिल रही है उसके साथ भी आप क्या कर सकते हैं, वर्क कर सकते हैं। क्लियर। अब इसके देने के बाद यहाँ पर बात करते हैं कि अब हमें क्या करना है, स्पीक करवाना है यहाँ पर, मतलब हम जो भी देंगे यहाँ पर उससे क्या तुमको यहाँ पे क्या होगा, स्पीक होगा यहाँ पर। तो वो स्पीक कैसे करवाना है उसके जरा बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो एक काम करते हैं यहाँ पर देखिए स्पीक करवाना है यहाँ पर, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, एक फंक्शन का यूज करेंगे और वो फंक्शन है आपके पास, यहाँ पर बात करें से फंक्शन, मतलब आप यहाँ पर क्या करेंगे, आपका जो यहाँ पे इनिट जो आपका क्लास है उसके अंदर एक फंक्शन है से, जिसके थ्रू आप जो भी यहाँ पर लिखेंगे, जो भी टेक्स्ट फॉर्मेट के अंदर आएगा उसे क्या करेगा यहाँ पर स्पीक करके आपको दे देगा। क्लियर। तो अब देखिए से फंक्शन का यूज करना है, तो पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो आपने इंजन बना रखा है इंजन डॉट यहाँ पे बात करें तो आप क्या करेंगे, से करेंगे। आप से के अंदर जो भी देना चाहें वो आप दे सकते हैं। तो मैं काम करता हूं यहां पर अभी एक वेरिएबल रख लेता हूं, क्योंकि हमने फंक्शन बनाया है और फंक्शन के थ्रू हम काम करने वाले हैं, तो एक काम करते हैं वेरिएबल यूज कर लेते हैं। तो वेरिएबल आप यहाँ पे कर सकते हैं, जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पर आपके पास एक्स एक वेरिएबल रख दिया यहाँ पर। अब ये डेटा कहाँ से आएगा, इस एक्स के थ्रू वो डेटा आ जाएगा यहाँ पर। ओके, अब इतना करने के बाद ये आपको क्या करना है, ये जो बोलेगा यहाँ पर जो भी स्पीक होगी यहाँ पर उसको रन एविटेट करना है यहाँ पर। तो देखते हैं कैसे करना है यहाँ पर। देखिए एक और फंक्शन का यूज करेंगे यहाँ पे, यहाँ पर। ओके, इंजन डॉट यहाँ पे बात करूँ, देखिए कौन सा है, रन, रन अवेटेड का यहाँ पे यूज करेंगे। ओके, रन वेट का यूज किया मैंने यहाँ पर फंक्शन का। अब देखिए यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर देखिए स्पीच टू टेक्स्ट का यहाँ पे यूज किया। ये आपके पास क्या है, स्पीच टू टेक्स्ट है, ये क्या है, टेक्स्ट टू स्पीच है, हमने उसको यूज किया है। और इस फंक्शन को क्या करता हूँ मैं कॉल करता हूँ और कॉल के थ्रू क्या करते हैं यहाँ पर जो भी टेक्स्ट देना है वो टेक्स्ट देते हैं यहाँ पर। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, स्पीच टू टेक्स्ट आपके जो फंक्शन है उसको बुला लिया है यहाँ पर। बुलाने के बाद अब जैसे मैंने स्ट्रिंग के अंदर दे दिया हेलो, क्लियर, मैं इसको सेव करता हूँ और सेव करने के बाद आप इसको रन करते हैं और देखिए यहाँ पे voice assistant को अप्लाई किया, हेलो।
Hello.
देखिए यहाँ पर आपके पास एक मेल वॉइस आ चुकी है। अच्छा देखिए यहाँ पर और लिख देते हैं यहाँ पर हेलो, और उसके साथ क्या लेते हैं वेलकम, ओके वेलकम टू यहाँ पे यूज करूंगा WsCube Tech, okay WsCube Tech का यूज करूंगा यहाँ पर। ओके ये मैंने पूरी एक स्ट्रिंग बना ली है यहाँ पर, hello welcome to WsCube Tech. Okay तो अब इसको स्पीक करवाते हैं यहाँ पर।
Hello, welcome to WsCube Tech.
Okay तो ये बहुत ज़्यादा स्पीड्स के अंदर हो रहा है यहाँ पर, तो हम इसको और भी स्लो कर सकते हैं। जैसे ये 150 है, मैं इसको क्या कर देता हूँ 100 कर देता हूँ। 100 करने के बाद अब देखिए यहाँ पर बात करें,
Hello, welcome to WsCube Tech.
ओके तो देखिए ये काफ़ी अब तक क्लियर बोल रहा है यहाँ पर। ओके यदि मैं बात करूँ यहाँ पर कि यदि मुझे फीमेल वॉइस चाहिए होती तो यहाँ पे क्या करता, इस जीरो को हटा के मैं कर देता वन, क्लियर। यहाँ पे क्या करता वन कर देता, यहाँ पर इंडेक्स नंबर वन पास करा देता। तो देखिए इंडेक्स नंबर वन पास कराने के बाद यदि मैं यहाँ पे एंटर करूँ,
Hello, welcome to WsCube Tech.
Okay तो ये काफ़ी ज़्यादा स्लो है यहाँ पर। तो एक काम करते हैं, इसकी स्पीड को थोड़ा बढ़ा देते हैं यहाँ पर। तो मैंने क्या किया यहाँ पर 150 इसकी स्पीड कर दी है यहाँ पर। अब देखिए इसको चलाते हैं यहाँ पर।
Hello, welcome to WsCube Tech.
Okay तो ये फीमेल यहाँ पर वॉइस आ चुकी है। अब देखिए मैं यहाँ पर आप जो चाहें इसकी स्पीड बढ़ा सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर 200 कर दी है यहाँ पर। ओके और यदि मैं यहाँ पे बात करूँ,
Hello, welcome to WsCube Tech.
Okay तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ हो गई हमारे पास कि एक हम जो बोलेंगे वो हमारे पास टेक्स्ट के अंदर आ जाना चाहिए, दूसरा एक जो हम यहाँ पर हमने जो भी टेक्स्ट format के अंदर दिया है वो हमारे पास क्या आना चाहिए, एक वॉइस format मिल जाना चाहिए। तो जैसे मैं बात करूँ यहाँ पर, इसको मैं वापस 150 कर देता हूँ सेट पे, ठीक वॉइस है यहाँ पर। और यहाँ पर बात करें मेल वॉइस कर देते हैं क्योंकि हम voice assistant बना रहे हैं, मेल वॉइस इज गुड यहाँ पर, तो मेल वॉइस रख सकते हैं आप यहाँ पर। आप चाहें तो फीमेल वॉइस भी रख सकते हैं, आप जो भी चाहें वॉइस को रख सकते हैं। यदि आप एक्सटर्नल वॉइस को यहाँ पर इंपोर्ट करा रहे हैं तो वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं, क्लियर। ये सब देने के बाद अब हम बात करेंगे यहाँ पर हमारे अगले काम के ऊपर कि हमने क्या किया यहाँ पर। सबसे पहले हमने क्या किया, स्पीच टू टेक्स्ट कर लिया और यहाँ पर बात करें टेक्स्ट टू स्पीच भी कर लिया, दोनों के दोनों वर्क कर लिया और इनके दोनों के दोनों क्या कर लिया यहाँ पर फंक्शन को भी हमने बुला लिया है, क्लियर। अब उसके बाद बात करें यहाँ पर आपके पास कि अब हमें काम कैसे करना है। तो देखिए सबसे पहले हमने क्या क्या किया है, यहाँ पर ब्राउजर लिया है, यहाँ पर डेट एंड टाइम लिया है और क्या लिया है, Pyjokes लिया है। तो इनका कहीं ना कहीं यूज तो होना चाहिए। तो अब देखिए यूज करने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सबसे पहले यस आपके पास क्या करूंगा, इफ लगाऊंगा और इफ लगाने के बाद देखिए मैं लगाऊंगा इफ और इफ यहाँ पर लगाऊंगा if underscore underscore name underscore underscore main का यूज करूंगा। अब देखिए इसका यूज करने का पीछे कारण बता देता हूं। यहाँ पर यदि मैं बात करूं यहाँ पर इसको एक मॉड्यूल की तरह यूज करूं, जैसे हम क्या करते हैं, हमारे पास कोई Python की फ़ाइल है यहाँ पर, इसे हम क्या करते हैं एज ए मॉड्यूल दूसरे Python फ़ाइल के अंदर इंपोर्ट कराते हैं यहाँ पर। तो उसके अंदर क्या होगा, यहाँ पर हम चाहते हैं कि हमारा जो फ़ंक्शन है वही फ़ंक्शन काम करे और उसके नीचे की जो भी आपने सिंटेक्स लिख रखा है वो सारे सिंटेक्स काम नहीं करे। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, ऐसा कुछ आप कर सकते हैं यहाँ पर। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, if name underscore underscore name underscore equal to main का आप यूज़ कर सकते हैं, जिसके थ्रू क्या होगा, आपका जो प्रोग्राम है वो स्प्लिट हो जाएगा। स्प्लिट होने का इन द सेंस मतलब ये जो आपके पास ऊपर वाला जो प्रोग्राम है वो एक अलग प्रोग्राम हो जाएगा, यहाँ पर नीचे वाला आप जो भी प्रोग्राम लिखेंगे वो अलग प्रोग्राम हो जाएगा। फिर यदि आप ऊपर वाले प्रोग्राम को या जो फ़ंक्शन है उसको कॉल करेंगे तो ऊपर वाला जो प्रोग्राम है वही जाएगा, नीचे वाला जो प्रोग्राम है वो नहीं जाएगा वर्किंग के लिए। क्लियर? तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, if underscore underscore name इसका यूज़ कर सकते हैं। क्लियर? अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैं करूँगा, यहाँ पे एक, यहाँ पर इफ एल्स लगाऊँगा। इफ एल्स लगाऊँगा किस लिए, यहाँ पर सबसे पहले देखिए यहाँ हम एक voice assistant बना रहे हैं, तो voice assistant का कुछ भी नाम रख सकते हैं यहाँ पर, आप जो चाहे रख सकते हैं। जैसे यहाँ पर बात करें वॉइस, यहाँ पर बात करें, देखिए गूगल का आपके पास voice assistant है, एक Alexa है यहाँ पर अमेज़न का, यस, और आपने मार्वल मूवी के बहुत बड़े फैन हैं तो उसके अंदर आपके पास JARVIS होता है यहाँ पर। तो ऐसे ही आप क्या कर सकते हैं, अपने voice assistant का नाम रख सकते हैं। अब voice assistant के अंदर आप यहाँ पर कंडीशन लगानी पड़ेगी। क्या कंडीशन लगानी पड़ेगी, यदि मैं यहाँ पे इसका जो भी नाम लेता हूँ, यदि मैं वो बोलता हूँ तभी उसके बाद आगे वाले जो काम है वो आपके पास फॉलो होने चाहिए, नहीं तो ये कोई रिस्पॉन्स नहीं देना चाहिए, राइट। इस तरह से आप यहाँ पर लगा सकते हैं। और इस कंडीशन को आपको लगाना है तो इस कंडीशन के लिए आपको क्या लगाना पड़ेगा, इफ एल्स का यूज करना पड़ेगा, राइट। तो अब इफ एल्स का कैसे यूज करना है यहाँ पर उसकी जरा बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा यहाँ पर, देखिए ये तो हमने लगा दिया यहाँ पर फंक्शन को, आ, ये लगाने के बाद मैं यहाँ पे करूँगा एक, यहाँ पर एक और एंटर दे देते हैं इफ, यहाँ पर इफ। अब इफ लगाया यहाँ पर, सबसे पहले प्रोग्राम चला यहाँ पर, प्रोग्राम चलने के बाद इफ के अंदर जाएगा यहाँ पर, आपके if underscore underscore name यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, देन इफ के अंदर जाएगा। इफ के अंदर जाने के बाद अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप बोलेंगे स्पीक, मतलब आप ये स्पीक आना चाहिए यहाँ पर। तो देखिए मैं ऊपर चलता हूँ यहाँ पर और देखिए स्पीक के लिए हमने कौन सा यूज किया फंक्शन, ये हमने फंक्शन को यूज किया है। तो हम क्या करेंगे, इस फंक्शन को बुलाएँगे यहाँ पर, क्लियर। सबसे पहले क्या करेंगे, इस फंक्शन को बुलाएँगे। इस फंक्शन से जो भी मुझे रिटर्न आएगा, यस, यदि वो इक्वल टू इक्वल टू आपके पास जो भी आपको नेम रखना है, जस्ट मैं नाम रखता हूं यहाँ पर आपके पास, जैसे यहाँ पर लिख देते हैं हे, ओके, आप रख सकते हैं यहाँ पर, जैसे नाम रख रहा हूँ यहाँ पर P E T E R, clear. मैंने कह रहा है आपका पीटर। यदि आपके पास ये आपको मिले, मतलब हे पीटर आपको मिले, तो यहाँ पर आगे काम होना चाहिए, नहीं तो काम नहीं होना चाहिए। बट हमने क्या किया, फंक्शन को कॉल किया है यहाँ पर, आप फंक्शन ऊपर जाएगा यहाँ पर, तो फंक्शन हमें रिटर्न भी मिलना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर आपके पास फंक्शन है, फंक्शन आपके पास ब्लैंक ही आएगा क्योंकि यहाँ से आपके पास डेटा तो आना नहीं है, आप जो भी बोलेंगे वो स्पीक होगा यहाँ पर, ये अपना काम करेगा। काम करने के बाद देखिए हमने यहाँ पे क्या किया था, प्रिंट डेटा किया था। तो एक काम करते हैं, प्रिंट डेटा की जगह हटा देते हैं यहाँ पर और मैं क्या करता हूँ, रिटर्न का यूज कर लेता हूँ। ओके, रिटर्न का यूज किया और रिटर्न के अंदर हम क्या पास करा रहे हैं, यहाँ पर डेटा पास करा रहे हैं, राइट। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर रिटर्न का यूज किया यहाँ पर, और हे पीटर आ चुका है यहाँ पर, बात करें इफ के अंदर, और इसके बाद यदि हे पीटर आपके पास आ जाता है यहाँ पर, देखिए अब एक और काम करना पड़ेगा यहाँ पर, यदि आप इसको कॉल कर रहे हैं तो कॉल करते वक्त यहाँ पर देखिए आपके पास यदि बोलते वक्त यदि इसने गलती से यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर गलती से इसने अपर वर्ड का यूज कर लिया यहाँ पर, मतलब अपर केस का यूज कर लिया, तो मिस्टेक हो जाएगी आपके पास यहाँ पर। तो इसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसको लोअर केस के लिए कन्वर्ट करूंगा। तो लोअर के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर इसके थ्रू जो भी फंक्शन आएगा उसके बाद क्या करेंगे, डॉट लोअर यूज करेंगे। ओके, डॉट लोअर फंक्शन का यूज करेंगे, ये स्ट्रिंग फंक्शन है यहाँ पर, डॉट लोअर फंक्शन का यूज किया। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे आपने क्या करना है, प्रिंट कर देना है यहाँ पर। तो मैं प्रिंट करता हूँ यहाँ पर, और प्रिंट के अंदर का एक बार कर लेते हैं टेस्ट, ओके, कि हमारा जो यह काम है वो हो रहा है या नहीं हो रहा है। यहाँ पर मैं इस प्रोग्राम को करता हूँ सेव करता हूँ, और सेव करने के बाद यहाँ पर मैं इस प्रोग्राम को चलाता हूँ वापस। ओके ओके, टेस्ट करते हैं यहाँ पर, हे पीटर, ओके, कोई भी आउटपुट नहीं आ रहा है। एक सेकंड में प्रोग्राम के अंदर चलते हैं। अच्छा देखिए यहाँ पे हे पीटर के अंदर एच ई वाई कर देते हैं यहाँ पर। ओके, आ, शायद ये रिकॉग्नाइज ऐसे कर रहा हो यहाँ पर। ओके, चले इस वापस इसको रन कराने, तो देखते हैं यहाँ पर हे पीटर, देखिए यहाँ पर हमारे पास कोई भी आउटपुट नहीं आ रहा है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे प्रिंट लगा देता हूँ और चेक करते हैं कि आपका जो आउटपुट है वो हमें क्या मिला है यहाँ पर। तो प्रिंट क्या करते हैं यहाँ पर, डेटा को भी करवा देते हैं। यहाँ से जो डेटा है वो इक्वल टू इक्वल टू हो रहा है नहीं हो रहा वो हम देखेंगे, बट यहाँ पे मैं करता हूँ आपके पास इस तरह से लगा देता हूँ यहाँ पर। ओके, अब यहाँ पर देखिए क्या करते हैं, इसको चेक करते हैं यहाँ पर देखिए फिर से कि आपके पास आउटपुट के अंदर क्या आ रहा है। Okay, hey Peter, okay, not understanding, मतलब आपका पास जो डेटा है वो अंडरस्टैंडिंग ही नहीं हो रहा है यहाँ पर। Okay done, hey Peter, okay, hey Peter आपके पास आ चुका है यहाँ पर। इसका मतलब आपके पास यहाँ पे हे पीटर की spelling P E T E R हो गई यहाँ पर। ओके, uh, एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पर हमने क्या लिखी है। अच्छा यहाँ पे P E T E R नहीं लिखा यहाँ पर। ओके, तो अब जरा यहाँ पर देखिए पी ई टी ई आर कर दिया मैंने यहाँ पर, और यहाँ पे भी पी ई टी ई आर है यहाँ पर। अब एक बार देखते हैं यहाँ पर फिर से रन करके, हे पीटर, ओके, पीटर आपके पास आया है यहाँ पर। ओके, वापस हे पीटर, ओके, देखिए इस बार आपके पास देखिए हे पीटर भी आ चुका है और क्या आ चुका है, टेस्ट भी आ चुका है। तो इसका मतलब यहाँ पे आपको थोड़ी सी स्पेलिंग का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके पास यहाँ पर जो आपका ले रहा है, मतलब यहाँ पे आप जो भी बोल रहे हैं उसका टेक्स्ट फॉर्मेट क्या है वो भी देखना पड़ेगा। तो हे पीटर आपके पास आ चुका है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर एक काम करते हैं, इसको मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर हे पीटर आपके पास आता है, कभी आपके पास हे रिकॉग्नाइज नहीं होता है, उसके बावजूद भी ये काम करना चाहिए यहाँ पर। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपके पास कंडीशन डाल सकते हैं। जैसे सबसे पहले क्या करें, एक आपके पास वेरिएबल बना ले, वेरिएबल के अंदर जो भी डेटा है उसके अंदर सर्च करा ले कि पीटर वर्ड है या नहीं है। यदि पीटर वर्ड है तो ये काम करेगा, नहीं तो नहीं काम करेगा। वैसे तो अभी काम कर रहा है यहाँ पर, तो हे पीटर के अंदर पूरा काम कर रहा है यहाँ पर। ओके, तो हे पीटर के अंदर आपके पास काम चल रहा है, तो ये आपके पास हो चुका है। अब इसके अंदर आप कंडीशन डाल सकते हैं सारी, जो भी आपको करवाना है आपके पास यहाँ पर असिस्टेंट के थ्रू वो सारा काम आप यहाँ से करवा सकते हैं। क्लियर। अब कैसे करवाना है ये काम जरा देखते हैं यहाँ पर। तो देखिए ये तो आपके पास हो गई इफ कंडीशन. मैं एक काम करता हूँ, इसको पास करवा देता हूँ। यदि आपके पास पीटर नहीं आया यहाँ पर तो मैं यहाँ पे करूंगा एल्स कंडीशन लगाऊंगा, और एल्स कंडीशन के अंदर क्या लगाएंगे यहाँ पर, यदि ये मैच हो जाता है तो it's okay, well and good, और नहीं मैच होता है तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, आ, कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं आना चाहिए, आपके पास कोई रिस्पॉन्स नहीं आना चाहिए, तो आप मैसेज भी करा सकते हैं। तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पर प्रिंट लगा सकता हूँ, और प्रिंट के अंदर आपके पास यहाँ पर थैंक्स लिख सकते हैं। क्लियर। और मैं यहाँ पर कर रहा हूँ थैंक्स लिख रहा हूँ यहाँ पर, बस नॉर्मल सा। अब यहाँ पे क्या काम करवाना है वो सारी आप अपनी लिस्ट बनाइए। क्लियर। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी काम करवाना चाहते हैं उसकी आप क्या कर सकते हैं, एक लिस्ट बना सकते हैं, और उस लिस्ट के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं आप अपना काम कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं कैसे काम करना है, तो वो सारी चीजें होगी इफ एल्स के थ्रू। यदि इफ आपके पास ये आया, इफ आपके पास ये आया, इफ आपके पास ये आया, तो ये सारी चीजें होगी। क्लियर। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, आपके पास यहाँ से जो डेटा आ चुका, मतलब आपने फंक्शन कॉल किया, आपके पास डेटा आया, ओके, तो ये हे पीटर वाला काम हो चुका है यहाँ पर। क्लियर। तो अब देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर सिस्टम को क्या कर दिया, एक्टिवेट कर दिया। एक्टिवेट करने के बाद अब हम बात करेंगे यहाँ पर कि अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर प्रोग्रामिंग करेंगे। प्रोग्रामिंग करने का इन द सेंस मतलब मैं इफ एल्स लगाऊंगा यहाँ पर, जिसके ऊपर क्या होगा, मेरे कंडीशंस वर्क करेगी। यदि कोई कंडीशंस फॉल्स हो जाती है तो उसके बाद क्या करना है वो हम यहाँ पर देखेंगे। क्लियर। तो अब देखिए यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, बहुत सारे मॉड्यूल्स को इंपोर्ट करा रखा है। जैसे मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए Web Browser का रखा है, डेट टाइम का रखा है, Pyjokes का रखा है, ये सारे मॉड्यूल्स हमने लगा रखे हैं। अब इनके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या क्या फंक्शनैलिटी होती है वो सारे हम क्या करेंगे voice assistant के अंदर देने वाले हैं। क्लियर। अच्छा ये देखिए काम करते हैं यहाँ पर, ये हम मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर एक्टिवेट को क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर कमेंट आउट कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए ये बार बार मुझे एक्टिवेट को ऑन करना पड़ेगा, उसके बाद मेरा काम होगा। इससे बढ़िया मैंने क्या किया, यहाँ पर क्या किया, एक्टिवेट को क्या कर दिया, कमेंट आउट कर दिया। क्लियर। और यहाँ पर मैं लगा देता हूँ अपने जो भी कमांड है वो लगा दूंगा यहाँ पर। देखिए क्या कमांड लगाना है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखिए पहले सिस्टम क्या होगा, एक्टिवेट होगा, मतलब जैसे ही आप कोई और voice assistant के अंदर देखते हैं सबसे पहले आप उसका नाम लेते हैं तो वो सिस्टम क्या होता है, एक्टिवेट हो जाता है। उस एक्टिवेट हुए हुए सिस्टम के अंदर फिर आप क्या करते हैं, यहाँ पर बात करते हैं उससे जो भी आपको काम करवाना है, जस्ट लाइक आपको यहाँ पर कोई यूट्यूब पेज ओपन करवाना है, या फिर मैं बात करूँ आपके पास यहाँ पर आपको कोई दूसरा काम करवाना है तो वो भी आप काम करवा सकते हैं। क्लियर। तो अब देखिए क्या हो सकता है, क्या काम करवाना है उसके जरा बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये आपने क्या काम किया, हे पीटर वाला काम कर दिया आपने यहाँ पर। ओके, उसके बाद देखिए मैं एक क्या करता हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ जहां पे क्या होगा, मेरा डेटा स्टोर होगा। तो एक काम करते हैं, देखिए मेरे डेटा के नाम से तो पहले ही बना रखा है यहाँ पर, डेटा वन के नाम से बना लेता हूँ कि यहाँ पर डेटा आएगा आपके पास यहाँ पर। ओके, और यहाँ पे क्या होगा, S P dot text dot lower जो है इसको क्या करता हूँ, कॉल कर देता हूँ।
क्लियर। ये मैंने क्या किया, यहाँ पे कॉल किया। उसके बाद अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर, लेकिन उससे पहले मैं करता हूँ इसको कमेंट आउट कर देता हूँ ताकि जो मेरा यहाँ पर बार बार इसको एक्टिवेशन की प्रॉब्लम ना आए यहाँ पर। अब देखिए क्या काम करना है, जरा बात करते हैं यहाँ पर। ये तो हमने क्या किया, इसके बाद वाला जो काम है वो किया हमने, मतलब एक बार मैंने इसको बुला लिया है यहाँ पर। अब बुलाने के बाद ये क्या आ गया, डेटा आ चुका है। अब मैं बोलूंगा इफ, ओके, और यहाँ पे पूछेंगे कि ये कितने साल का है यहाँ पर। सबसे पहले बात करते हैं, ऐसे ही कुछ बातें कर लेते हैं यहाँ पर कि what is your name, yes ये पूछ सकते हैं यहाँ पर, या फिर आप पूछ सकते हैं यहाँ पर हाउ ओल्ड आर यू, ये पूछ सकते हैं यहाँ पर। क्लियर। तो चलो बात करते हैं इससे थोड़ा सा यहाँ पर, यस थोड़ी सी टॉकिंग हो जाए इसके साथ। तो इफ के अंदर मैं बात करूंगा यहाँ पर, यहाँ लगाता हूँ what is your name, your name, तो वाई ओ यू आर योर, और मैं कर रहा हूँ नेम, योर नेम क्या लग रहा हूँ यहाँ पर, ले रहा हूँ यहाँ पर आपके पास स्ट्रिंग ले रहा हूँ यहाँ पर, योर नेम स्ट्रिंग है। फिर लगा रहा हूँ इन, इन लगा रहा हूँ किस लिए, यहाँ पर मेंबरशिप ऑपरेटर का यूज करेंगे क्योंकि डेटा जो है इसके अंदर हमारे पास बहुत बड़ा एक स्ट्रिंग आने वाली है, बहुत बड़ी एक स्ट्रिंग आने वाली है। इस बहुत बड़ी स्ट्रिंग के अंदर मैं सिर्फ योर नेम मुझे कहीं मिल जाएगा तो ये एक्टिवेट हो जाएगा और एक्टिवेट होने के बाद वो काम करेगा। अब ये स्ट्रिंग कहाँ से आ रही है, डेटा वन के अंदर आ रही है, तो मैं यहाँ लगाऊंगा किसको, डेटा वन को लगाऊंगा यहाँ पर। ओके, योर नेम लिख दिया। फिर मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर एक वेरिएबल बनाता हूँ। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर नेम नाम से क्या क्या किया, एक वेरिएबल बना लिया। वेरिएबल बनाने के बाद आ, यहाँ पर नहीं बोल रहे हैं तो माय नेम इज पीटर ये लिख सकते हैं, माय नेम इज, और क्या नाम है इसका यहाँ पर बात करें तो अब मैंने पीटर नाम रख रखा है पहले से इसका, तो माय नेम इज रख देते हैं पीटर। क्लियर। अब मुझे क्या करना है, ये जो डेटा है, यस ये डेटा जो है वो मुझे स्पीक कराना है अपने सिस्टम से। तो सिस्टम से स्पीक कराना है तो स्पीच डॉट टी एक्स को मुझे कॉल करना पड़ेगा। तो स्पीच डॉट टी एक्स जो आपके पास यहाँ पर है, आपके पास यहाँ पर फंक्शन है, उसको कॉल करते हैं। लेकिन इस कॉल फंक्शन के अंदर मुझे क्या पास कराना है, नेम को पास कराना है। क्लियर। यहाँ पे क्या करना है, नेम पास कराना है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको यहाँ पर रन करते हैं यहाँ पर प्रोग्राम को। तो प्रोग्राम को रन करते हैं, देखिए मैंने क्या किया है यहाँ पर voice assistant dot P Y को यहाँ पे कॉल किया। What is your name,
My name is Peter.
my name is Peter. देखिए इसने आपने अपने आप यहाँ पे बोला। मैं एक बार फिर से इसको रन करता हूँ। What is your name,
My name is Peter.
yes देखिए ये प्रॉपरली बोल रहा है कि मेरा नाम क्या है यहाँ पर, पीटर है। क्लियर। तो यहाँ पर मैंने लगा दिया आपके पास यहाँ पर। ओके, अब देखिए मैं और भी इफ कंडीशंस बना सकता हूँ, इससे और भी बातें की जा सकती है। Just like how old are you यहाँ पे लगा सकते हैं कि तुम कितने साल के हो यहाँ पर। ओके, और यहाँ पर बात करें तो uh, ये कैसे लगानी है कंडीशंस, तो देखिए पहली लगाई मैंने इफ कंडीशन। क्लियर। अब मैं बात करूं यहाँ पर, तो यहाँ पर इफ कंडीशन के साथ अब यहाँ पर अगली कंडीशन लगानी है तो मैं एलिफ का यूज करूंगा, ना कि इफ का यूज करूंगा। बिकॉज देखिए आपका जो प्रोग्राम है वो बहुत बड़ा बनने वाला है और बहुत बड़े प्रोग्राम के अंदर जब हम यहाँ पर अलग अलग कंडीशंस लगाते हैं तो एलिफ का यूज लगाते हैं और सेम वेरिएबल के साथ वैसे भी हम लगा रहे हैं यहाँ पर।
क्लियर। तो सेम वेरिएबल के साथ लगा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, एलिफ का यूज करेंगे, ताकि यदि एक प्रोग्राम हमारा, यदि मैं बात करूं पहली कंडीशन हमारी ट्रू हो जाए तो नीचे वाले कंडीशन को चेक ना करे। यस, आपका जो प्रोग्राम है वो इतना लंबा एग्जीक्यूट ना हो, केवल उस प्रोग्राम को जहां पे उसको ट्रू दिखे वहीं से क्या करे, प्रोग्राम को ब्रेक कर दे। क्लियर। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर एलिफ कंडीशन को लगाऊंगा। तो मैं यहाँ लगा रहा हूं एलिफ कंडीशन को। अब देखिए एलिफ कंडीशन को लगाने के लिए यहाँ पर मुझे क्या लगाना है, हाउ ओल्ड आर यू, मैं ये पूछने वाला हूं यहाँ पर ओल्ड आर यू, मतलब यहाँ पर बात करें हैं ओल्ड, आपके पास बात करें ओल्ड जो है वो कीवर्ड है, हाउ ओल्ड आर यू मतलब तुम कितने साल के हो यहाँ पर, ये पूछूंगा यहाँ पर। तो how old, old are you, are you, old are you लगाऊंगा मैं यहाँ पर कीवर्ड। हाउ आपको पास रहने देते हैं यहाँ पर, आप चाहें तो पूरा लिख सकते हैं हाउ ओल्ड आर यू, लेकिन यहाँ पे मैं लगाऊंगा ओल्ड आर यू. क्लियर। इतना ही मैं क्या करूंगा, कीवर्ड को सर्च करूंगा यहाँ पर, हाउ ओल्ड आर यू, ठीक है, ओल्ड आर यू लिखा मैंने यहाँ पर, और फिर उसके बाद किसके अंदर सर्च करें, डेटा के अंदर सर्च करेंगे। क्लियर। अब रिजल्ट क्या लगना चाहिए यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक वेरिएबल बनाता हूँ एज नाम से, और इस एज नाम के वेरिएबल के अंदर मैं क्या लगाऊंगा, यहाँ पर इसका रिजल्ट लिखूंगा। और रिजल्ट क्या लिखना है जरा बात करें, आई एम कितने ईयर लिख रहे हैं, टू ईयर लिख देते हैं। तो मैंने लिखा टू ईयर्स ओल्ड, मतलब मैं कितने साल का हूँ यहाँ पर, दो साल का हूँ यहाँ पर, ये लिखा जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर वापस मुझे स्पीक करवाना है इसे, तो मैं इसको लगाता हूँ यहाँ पर और यहाँ पे लगाते हैं, और दूसरा यहाँ पर क्या लगाते हैं, एज वेरिएबल। क्लियर, ये लगाया मैंने यहाँ पर, प्रोग्राम को सेव कर दिया मैंने यहाँ पर। अब बात करते हैं इस voice assistant के ऊपर। Okay, how old are you,
I am two years old.
I am two years old. ये प्रोग्राम हमारा एग्जीक्यूट हो गया। अच्छा देखिए यहाँ पर बात करें, what is your name,
My name is Peter.
okay, एक बार और देखते हैं यहाँ पर फिर से, how old are you,
I am two years old.
I am two years old. Clear, तो ये हमने दे सकते हैं यहाँ पर। क्लियर, ओके, ये हमने यहाँ पर बनाया। अब देखिए इसके साथ हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर सर्चिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चीजों को सर्च वर्च करा सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि देखिए हमने क्या किया है, यहाँ पर बात करें, देखिए Web Browser मॉड्यूल को इंपोर्ट किया है, डेट टाइम मॉड्यूल को इंपोर्ट किया है, यहाँ पर बात करें, देखिए Pyjokes को भी इंपोर्ट कर रखा है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, वेब पेज सर्फिंग करा सकते हैं। यहाँ पर बात करें, यहाँ पर देखिए डेट टाइम के थ्रू आप यहाँ पर इससे टाइम पूछ सकते हैं कि टाइम क्या हुआ यहाँ पर, ये बता दीजिए यहाँ पर, तो ये भी बता देगा अभी कि अभी जो टाइम चल रहा है, डेट चल रही है, वो बता देगा यहाँ पर। तो अभी यहाँ पे नाउ टाइम, मतलब अभी का जो टाइम है यदि आप वो चाहते हैं यहाँ पर, तो वो भी आप इससे गेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर कैसे लगाना है जरा बात करें यहाँ पर, तो देखिए एलिफ लगाएंगे, एलिफ के बाद लगाएंगे यहाँ पर नाउ टाइम, मतलब अभी क्या टाइम हुआ यहाँ पर, तो मैं बोलूंगा नाउ टाइम, तो यहाँ पर लगाऊंगा नाउ टाइम लगा दूंगा यहाँ पर कि ये हमारा जो है वो स्ट्रिंग मिलनी चाहिए इन। अब किसके अंदर मिलनी चाहिए यहाँ पर, डेटा वन के अंदर मिलनी चाहिए, तो डेटा वन के अंदर आपको मिल जाएगी। अब देखिए हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, इससे टाइम पूछेंगे, अभी का जो टाइम है वो आप मुझे बता दीजिए यहाँ पर। तो आपके पास देखिए यहाँ पे बात करें तो इसके लिए आपने क्या करा है, डेट टाइम मॉड्यूल को यूज किया।
अब जब आपने यहाँ पर क्या किया है, डेट टाइम मॉड्यूल का यूज किया है, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, डेट टाइम मॉड्यूल का यूज करूंगा। तो मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, देखिए यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, एक स्ट्रिंग मिलेगी। डेट टाइम मॉड्यूल हमें क्या देता है, ऐसे स्ट्रिंग देता है, जो भी आपका प्रेजेंट टाइम है वो आपके पास क्या देता है, उसकी स्ट्रिंग देता है। अब देखिए ये जो स्ट्रिंग है वो मुझे यहाँ पर स्टोर करनी पड़ेगी। तो मैं क्या कर रहा हूँ, टाइम नाम का एक वेरिएबल बना लेता हूँ और टाइम नाम के वेरिएबल के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, इसका जो टाइम है वो लेता हूँ। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर डेट टाइम मॉड्यूल को लेना पड़ेगा, डेट टाइम डॉट, फिर देखिए डेट टाइम आपके पास क्या है, मॉड्यूल का नेम है, फिर उसका डॉट, फिर डेट टाइम आपके पास क्या एक फंक्शन है। तो डेट टाइम के नाम से आपके पास क्या है, एक फंक्शन है यहाँ पर। उस फंक्शन के अंदर मैं बात करूं यहाँ पर डॉट, आप बात करें यहाँ पे नाउ, डॉट नाउ आपके पास क्या करेगा, अभी का टाइम देगा आपके पास। उसके बाद बात करें यहाँ पर, फिर लगाएंगे डॉट, और डॉट के बाद देखिए यहाँ पर आपके पास क्या होगा, एक आपके पास देखिए यदि मैं इसकी बात करता हूँ, नाउ के बाद बात करूं तो नाउ आपके पास क्या करेगा, पूरा का पूरा एक टाइम दे देगा, पूरा का पूरा क्या देगा, एक टाइम दे देगा। जस्ट लाइक देखिए इसको समझने के लिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पर ये जो मैंने लगा रखा है डेट टाइम नाउ को यहाँ पे यूज करते हैं, लेकिन देखिए इससे पहले वाला जो है इसको मैं करता हूँ कमेंट आउट कर देता हूँ एक टाइम के लिए, और जरा इस फंक्शन का जो आउटपुट है उसको जरा देखते हैं यहाँ पर। तो मैं क्या करता हूँ, इसको भी कमेंट आउट कर देता हूँ और यहाँ से डेटा कॉपी करते हुए मैं आपको थोड़ा डेट और टाइम के बारे में बता देता हूँ कि डेट टाइम जो है नाउ कैसे काम करता है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पे मैं बात करूँ प्रिंट, और प्रिंट के अंदर लगा देता हूँ यहाँ पर टाइम, क्लियर। और जस्ट लाइक मैं इसको यहाँ पे क्या करता हूँ, चलाता हूँ इस प्रोग्राम को आपके सामने, तो ये आपको क्या देगा जरा देखिए यहाँ पर। तो देखिए voice assistant के ऊपर क्लिक किया तो ये आपको क्या दे रहा है, आज की जो डेट है वो दे रहा है। प्लस यहाँ पर देखिए आपका देखिए हावर्स दे रहा है, यहाँ पर किसके अंदर दे रहा है, यहाँ पर 24 हावर्स के अंदर मुझे टाइम दे रहा है यहाँ पर कि ये इसका टाइम है, ये आपका सेकंड है, ये उसके क्या है, मिली सेकंड है। तो मतलब आपका जो टाइमिंग है वो दे रहा है, प्लस इसके साथ साथ बात करें प्रॉपरली आपको डेट भी दे रहा है, क्लियर। तो आप क्या कर सकते हैं, इनमें से कुछ चीजें गेट कर सकते हैं। तो मुझे क्या चाहिए यहाँ पे बात करें तो मुझे केवल और केवल क्या बताया, टाइम बताया, डेट से मुझे कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसमें से टाइम को गेट करूंगा। अब देखिए टाइम को कैसे गेट करना है जरा उसकी बात करते हैं यहाँ पर। तो इसको अनकमेंट कर देते हैं पहले तो, ओके। और यहाँ पर बात करूँ मैं इस प्रोग्राम के अंदर तो देखिए मुझे ये तो चाहिए ही नहीं, और ये भी मुझे इसको कमेंट आउट चाहिए, तो मैंने इसको कमेंट आउट कर दिया। अब नाउ के अंदर हमने देखा कि आपका क्या होता है, डेट देता है, टाइम देता है, वो भी प्रॉपर तरीके से। लेकिन मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, केवल टाइम चाहिए, ठीक है, हावर चाहिए, मिनट चाहिए, प्लस मुझे ये बता दे एएम चल रहा है या पीएम चल रहा है, ये भी बता दे। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसमें से चीजें को सर्च करना पड़ेगा। और सर्च करने के लिए यहाँ पर बात करें डेट और टाइम के अंदर एक और फंक्शन होता है, उसकी बात करें यहाँ पर तो वो होता है एस टी आर एफ। आपके पास बात करें यहाँ पर time, S T R F time आपके पास क्या होता है, एक फंक्शन होता है जिसका आप क्या करते हैं, यूज करते हैं आपके पास चीजों को सर्च करने के लिए। अब इसके अंदर भी आपके पास क्या होता है, यहाँ पर बहुत सारी चीजें होती है जिसके थ्रू आप अलग-अलग टाइम को सर्च कर पाते हैं। और जस्ट लाइक मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, देखिए बात करें, देखिए परसेंटेज आई की बात करूँ, कैपिटल आई की बात करें तो वो क्या करता है, आपको आपका जो हावर्स है वो आपको बताता है कि भाई कितने बजे हैं यहाँ पर। जैसे पाँच बज रहे हैं तो पाँच हो गई, चार बज रहे हैं, तीन बज रहे हैं, ऐसे बताते हैं यहाँ पर, क्लियर।
नेक्स्ट यहाँ पर बात करें, परसेंटेज लगाता हूँ यहाँ पर और लगाता हूँ कैपिटल एम। ये आपको क्या बताता है, मिनट बताता है। पहला आवर्स बताता है, दूसरा आपका क्या बताता है, मिनट बताता है। फिर लगा रहा हूँ परसेंटेज और परसेंटेज का लगा रहा हूँ स्मॉल पी। ये आपके पास क्या करता है, आपको ए एम और पी एम बताता है। क्लियर हो गया यहाँ पर? ओके, ये हमने देखा यहाँ पर टाइम आ चुका है, लेकिन अब मुझे क्या करना है, स्पीक भी करवाना है, वापस बुलवाना भी है। क्लियर? और उसके बाद देखिए ये जो आउटपुट है वो मुझे बाहर भेजना है। अच्छा एक काम करते हैं, नाउ टाइम के अंदर वो यदि नाउ को के एन और लिख लेता है यहाँ पर, तो केवल टाइम को ही सर्च करते हैं, ठीक है। टाइम लगते हैं यहाँ पर कि टाइम क्या हुआ है ये बता दीजिए मुझे यहाँ पर। ओके, तो ये जो टाइम आपका वेरिएबल है ये मुझे क्या करना है, स्पीक भी करवाना है। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर आपके पास स्पीच टी एक्स को यहाँ पे कॉल करूंगा और कॉल करने के बाद यहाँ पे क्या भेज दूंगा, टाइम भेज दूंगा। यस, यहाँ पे क्या भेजूंगा, टाइम भेज दूंगा। और अब इस प्रोग्राम को चलाते हैं। देखिए मैं इस प्रोग्राम को रन कराता हूँ यहाँ पर। Okay, time,
3:28 p.m.
Okay, देखिए ये बोला आपके जो अभी का जो टाइम है वो बता दिया है यहाँ पर 3:28 पी एम। अच्छा देखिए वापस चलते हैं यहाँ पर टाइम,
3:28 p.m.
देखिए यहाँ पर 3:28 पी एम आपके पास आ चुका है। क्लियर? तो इस तरह से आपके पास बात करें तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, टाइम को भी यहाँ पर लगा सकते हैं कि टाइम क्या हो रहा है वो आप बता दीजिए। क्लियर? अच्छा देखिए बात करते हैं यहाँ पर, ये तो हमारे पास डेट और टाइम आ गया यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर हमने क्या करा है, यहाँ पर बात करें आप क्या देखिए Web Browser है और यहाँ पर देखिए Pyjokes को भी आपने क्या करना है, एड ऑन कर रखा है। अच्छा देखिए Web Browser के बारे में बात करें तो Web Browser के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आपको कोई भी चीज़ को यहाँ पर सर्च करा सकते हैं। और जस्ट लाइक मुझे यहाँ पर यूट्यूब को सर्च कराना है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एलिफ लगाऊंगा सबसे पहले। ओके, एलिफ लगाने के बाद मैं यहाँ पे क्या लगाना चाहता हूँ, यूट्यूब। तो मैं करूँगा यहाँ पर यूट्यूब लिख लेता हूँ यहाँ पर यू और यहाँ पे लिखा यूट्यूब, ठीक है, यूट्यूब सर्च करें। और किसके अंदर करना है, डेटा वन के अंदर सर्च करना है यूट्यूब को। और यूट्यूब के अंदर क्या सर्च करना है पहले वो देख लेते हैं यहाँ पर। तो यूट्यूब देखा मैंने यहाँ पर, ये रहा यूट्यूब आ चुका है हमारे पास। इस यूट्यूब का जो मेन पेज है वो मुझे मिल जाना चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसका जो यूआरएल है वो लेंगे। लेकिन ये यूआरएल लगाना कहाँ है, तो आपने जो Web Browser जो मॉड्यूल ले रखा है इसके अंदर ओपन आपके पास यहाँ पर आपके पास एक फंक्शन आता है जिसके थ्रू क्या होता है कि आपका जो भी डिफॉल्ट ब्राउजर है उस डिफॉल्ट ब्राउजर के अंदर आपका जो भी वेब पेज है जिसने जिसको भी आपको सर्च कराना है वो क्या करेगा, उसको सर्च करा देगा। तो देखिए यहाँ पर बात करें तो आपको क्या लगाना है, यहाँ पर मैं बता देता हूँ। यहाँ पर इसके अंदर जाना है, आपको Web Browser लगाना है, डॉट आपको लगाना है ओपन फंक्शन। ओपन फंक्शन में एज स्ट्रिंग पास करानी है, क्या पास कराना है आपका ये जो है चैनल नेम, यस, या फिर आपके पास बात करें जो भी आपने यूआरएल है उसको यूआरएल को कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आपको उसके हिसाब से सर्च करा देना है। क्लियर? अब देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया, यूआरएल को लगा दिया है यूट्यूब के अंदर। ओके, ये लगा दिया है। और देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। अभी मेरे पास कोई भी वेब पेज ओपन नहीं है। ओके, और मैं क्या कर रहा हूँ, इस प्रोग्राम को चला रहा हूँ फिर से, ओपन यूट्यूब।
ओके, तो देखिए ये हमारे पास क्या हो गया, यूट्यूब आपके पास क्या हो गया, ओपन हो चुका है। यूट्यूब का आपने जो भी यहाँ पर पेज देखा और वो भी किसमें हो रहा है, यहाँ पर आपके पास बात करें आपका जो वेब पेज है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। क्लियर। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, आप वेब पेज को क्या कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर बात करें, आपने क्या किया यहाँ पर, आपने Web Browser के अंदर ओपन आपने यूज़ किया है और यूट्यूब का पेज ओपन कराया है यहाँ पर। इसी तरह से आप अपने कुछ भी ओपन करा सकते हैं। जस्ट लाइक मैं बात करूँ यहाँ पर, यहाँ पे बात करें तो मैं काम करता हूँ, इसके अंदर चलता हूँ और WsCube Tech का जो वेब पेज है हमारा, ओके, उसको यहाँ पर सर्च कराते हैं। ओके, तो ये हमारा वेब पेज आ गया, ठीक है। मैं इसको सर्च करना चाहूँगा तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, ओके, और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं। यूट्यूब की जगह मैं यहाँ पे क्या लगा रहा हूँ, वेब पेज, ठीक है। तो यहाँ पे लगा रहा हूँ कि आपके पास क्या मिले, वेब मिल जाए, तब हमारे पास क्या जाना चाहिए, वेब पेज ओपन हो जाना चाहिए। और लिंक की बात करें तो ये मैंने लिंक को सर्च किया और कॉपी करके मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। क्लियर। तो मैं WsCube Tech का जो वेब पेज है उसको ओपन कराऊंगा यहाँ पर। ओके, अब देखिए प्रोग्राम को सेव कर दिया मैंने यहाँ पर और इस प्रोग्राम को चलाते हैं यहाँ पर वेब। ओके, तो देखिए यहाँ पर बात करें, देखिए वेब के अंदर जैसे मैंने किया, ये WsCube Tech का जो वेब पेज है वो इसने क्या कर दिया, ओपन कर दिया। क्लियर। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, वेब पेज इसका क्या कर सकते हैं, ओपन करवा सकते हैं। क्लियर। तो ये मैंने दो डाल दिए यहाँ पर, एक तो यूट्यूब हो गया। अच्छा देखिए यूट्यूब के अंदर भी मैं बात करूँ यहाँ पर तो मैं WsCube Tech का यूट्यूब ओपन करा देता हूँ यहाँ पर। ओके, तो मैंने क्या किया यहाँ पर यूट्यूब के ऊपर गया, यूट्यूब देन यूट्यूब और WsCube Tech जोधपुर बात करें यहाँ पर, WsCube Tech को सर्च किया और यहाँ पे क्या WsCube Tech के अंदर
Hello everyone, I Harmeet.
ओके, यहाँ पे मैंने क्या किया, इसको कॉपी किया और आप चाहें तो इधर आप लिंक को पेस्ट कर सकते हैं। क्लियर। तो ये मैंने क्या किया, यहाँ पर आपका यूट्यूब का पेज ओपन कर दिया। ओके, तो मैंने क्या किया, what is your name, how old are you, okay, और उसका टाइम हमें ये बताएगा। दूसरा हमने क्या किया, यूट्यूब को ओपन किया है, दूसरा वेब को ओपन किया है। क्लियर। ये मैंने यहाँ पे तक प्रोग्राम को चलाया है। अब आप चाहें तो देखिए यहाँ पर आप, आपने एक मॉड्यूल लगा रखा है, क्या लगा रखा है, Pyjokes लगा रखा है। तो आप Pyjokes को भी आप लगा सकते हैं यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, Pyjokes को भी लगा देता हूँ यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर लगा रहा हूँ एलिफ, और एलिफ लगाने के बाद अब आप क्या लगा रहे हैं, Pyjokes लगा रहे हैं। देखिए मैं आपको पहले बताता हूँ यहाँ पर क्या कर रहे हैं, Pyjokes का यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं कर रहा हूँ जोक को यूज करूंगा, कीवर्ड को, जोक कीवर्ड को यूज करूंगा। ओके, जोक कीवर्ड आईडी आपके पास इन, आपके पास बात करें कि इसके अंदर डेटा वन के अंदर मिल जाए मुझे, तो अब आप क्या करेंगे यहाँ पर जोक्स को सुनाएंगे, मतलब आपके पास जोक्स क्या आएगा, स्पीक करेगा यहाँ पर आपका जो सिस्टम है वो। अब Pyjokes क्या है, आपके पास एक जोक्स का मॉड्यूल है जहां पे बहुत सारे जोक्स पड़े हैं आपके पास यहाँ पर, उनमें से कोई भी रैंडमली वो जोक्स निकालता है और हमें सुनाता है। क्लियर। इस तरह से Pyjokes काम करता है। अब इसके अंदर क्या फंक्शन है जरा उसकी बात कर लेते हैं यहाँ पर।
तो देखिए सबसे पहले आपके पास क्या करना पड़ेगा, एक वेरिएबल डिफाइन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर जोक के नाम से जोक अंडरस्कोर और यहाँ पर वन के नाम से मैं कर रहा हूँ एक वेरिएबल बना लेता हूँ। क्लियर। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, पहले तो बनाएंगे Pyjokes को, जो कि हमारा पास क्या है, मॉड्यूल है। Pyjokes को मॉड्यूल बनाया, उसमें से फिर लगाया मैंने यहाँ पर गेट फंक्शन को। गेट फंक्शन क्या करता है, कोई भी चीज है जो आपके पास पड़ी है, बहुत सारे जोक्स पड़े हैं, उनमें से कोई भी एक रैंडमली गेट्स करके लेके आता है यहाँ पर। अब गेट अंडरस्कोर आपको लगाना है यहाँ पर जोक, यस, गेट अंडरस्कोर लगाना है जोक, ये आपके पास बन गया जोक्स, यहाँ से एक जोक्स आएगा। अब जोक्स भी आपके पास बहुत सारी लैंग्वेजेस के अंदर है, तो मुझे कौन सी लैंग्वेजेस चाहिए यहाँ पर, उस लैंग्वेज को मुझे क्या करना पड़ेगा, गेट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, लैंग्वेज बुलाऊंगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया यहाँ पर लैंग्वेज बुलाया कि भाई यहाँ पे जो लैंग्वेज है वो कौन सी होनी चाहिए, तो मैंने रखी यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज होनी चाहिए, देन कॉमा। अब हम लगाएंगे यहाँ पे कैटेगरी कि जोक की कौन सी कैटेगरी होनी चाहिए। यहाँ पर आपके पास क्या होगा, जोक्स आपके पास मल्टीपल कैटेगरीज में मिल जाएंगे, तो आप एक पर्टिकुलर कैटेगरी को चूज कर सकते हैं। और यदि आप चाहें नेचुरल को चाहिए, किस टाइप के जोक्स चाहिए, वो भी आप लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, कैटेगरी लगाऊंगा। यहाँ पर मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, कैटेगरी लगाऊंगा। और कैटेगरी के अंदर मैं क्या लगा रहा हूँ, यहाँ पर बात करें नेचुरल कैटेगरी लगाऊंगा यहाँ पर। ओके, मैंने क्या किया, नेचुरल कैटेगरी लगाया। अब ये कहाँ है, जोक्स के अंदर आ गया है यहाँ पर। अब ये जोक वन के अंदर आ चुका है। अब जोक वन के अंदर आने के बाद अब मुझे क्या करना है, यहाँ से स्पीक करवाना है। स्पीक कराना है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर स्पीक्स मॉडल को कॉल करूंगा और कॉल करने के बाद यहाँ पे रख दूंगा। लेकिन यहाँ पे मेरे पास क्या होना चाहिए, यहाँ पर जोक आपके पास वन जाना चाहिए। क्लियर। तो मैंने क्या किया, जोक वन को यहाँ से भेज दिया यहाँ पर। ओके, मैं इसको बंद कर देता हूँ और इसको चलाते हैं यहाँ पर। Open joke, okay, open joke आपके पास आ चुका है, लेकिन यहाँ पे एक एरर आ चुकी है जिसके अंदर बोला है नेचुरल आपके पास कोई कैटेगरीज नहीं है यहाँ पर। अच्छा देखिए, नेचुरल कैटेगरी नहीं है यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं कैटेगरी को थोड़ा सा चेंज करना चाहूँगा यहाँ पर, और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, कैटेगरी को चेंज करके न्यूट्रल कैटेगरी रख रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, न्यूट्रल कैटेगरी रखेंगे, टी यू आर ए एल, ठीक है। तो मैंने क्या किया यहाँ पर, न्यूट्रल कैटेगरी को रख दिया यहाँ पर। ओके, अब इस प्रोग्राम को चलाते हैं यहाँ पर। Open joke,
Hip, hip, hip hip hooray.
Okay, यहाँ पे एक जोक आ चुका है, हिप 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 रे। देख लेते हैं एक बार, देख लेते हैं क्या इसका रिजल्ट आया जरा इसका यहाँ पर देखें जोक आया क्या है पहले वो देख लेते हैं यहाँ पर। ओके, उसने हमें सुना तो दिया जोक यहाँ पर, आ, लेकिन देखिए मैं जोक वन को प्रिंट भी करा देता हूँ यहाँ पर कि जोक वन का जो सिंटेक्स है वो क्या आया यहाँ पर। Okay okay C L S करके एंटर करके चलाते हैं इस प्रोग्राम को। Open joke,
How do you generate a random string?
Put a first year computer science student in Vim and ask them to save and exit.
Okay तो यहाँ पर इसने क्या किया, एक जोक क्रिएट किया ओके और ये जोक मैं बात करूँ यहाँ पर, इसके अंदर बहुत सारे जोक्स पड़े हैं यहाँ पर तो वो हमें निकाल के दिए हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने कैटेगरी क्या ली है यहाँ पर, न्यूट्रल ली है यहाँ पर। आप चाहें तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, दूसरी और भी कैटेगरी को देख सकते हैं यहाँ पर। Pyjokes के अंदर जाएँगे, Pyjokes मॉड्यूल के अंदर आपको कैटेगरीज मिल जाएगी, लैंग्वेजेस मिल जाएगी, उन लैंग्वेज के हिसाब से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, जोक्स को निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आप और भी चीज़ें ऐड ऑन कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर केवल देखिए how old are you add किया है यहाँ पर, what is your name add किया है यहाँ पर, क्लियर, ये सारी चीज़ें ऐड की है। और मैंने यहाँ पर देखिए मॉड्यूल के यूज़ की बात करें तो देखिए मैंने यहाँ पर क्या किया है, वेब पेज मॉड्यूल का यूज़ किया है यहाँ पर, डेट और टाइम मॉड्यूल को यूज़ किया है यहाँ पर, और जोक मॉड्यूल को यूज़ किया है। अब आप चाहें तो इसके अंदर जाके आप ईमेल भी भेज सकते हैं किसी को। यदि आपको ईमेल को यहाँ पर भिजवाना है किसी को, तो ईमेल को भिजवाने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर एस एम टी पी मॉड्यूल का यूज़ करेंगे। यदि आपको वो समझना है यहाँ पर, तो हमने क्या कर रखा है, यहाँ पर आपको Python के थ्रू ईमेल कैसे सेंड किया जा सकता है एस एम टी पी मॉड्यूल के थ्रू, तो वो हमने क्लियर कर रखा है बहुत अच्छे ढंग से एक पर्टिकुलर आपके पास वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने क्या किया एस एम टी पी मॉड्यूल को देख रखा है। यदि आपको वो दिखना है तो वो लगा सकते हैं यहाँ पर, एलिफ लगा के आप क्या कर सकते हैं, उसके आगे एड ऑन कर सकते हैं, क्लियर। यदि आपको क्या करना है, यहाँ पर बात करें, यदि आपको यहाँ पर किसी म्यूजिक को चलाना है यूट्यूब के थ्रू तो वो चला सकते हैं, किसी लिंक के थ्रू आपको चलाना है तो वो चला सकते हैं। अच्छा देखिए बात करें यहाँ पर, तो आप चाहें तो आपके सिस्टम के अंदर कोई यहाँ पे म्यूजिक पड़ा है उसको भी आप प्ले करवा सकते हैं, तो म्यूजिक भी आप ओपन कर सकते हैं। अच्छा देखिए म्यूजिक कैसे ओपन करना है जरा उसकी बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो यदि आपके पास सिस्टम के अंदर कोई म्यूजिक पड़ा है, जस्ट लाइक मैं बात करूँ यहाँ पर, देखिए मैं यहाँ पे डी ड्राइव में जाता हूँ और यहाँ पे मेरे फोल्डर में जाता हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास क्या पड़ रहे हैं, इसके सॉन्ग्स पड़े हैं यहाँ पर बहुत सारे। अब इन सॉन्ग में से मैं चाहता हूँ कि कोई भी एक सॉन्ग प्ले हो जाए यहाँ पर, तो वो आप सॉन्ग को प्ले कर सकते हैं। अब कोई भी एक, मतलब आप जो इंस्ट्रक्शन देंगे उसी के हिसाब से आपका जो सॉन्ग है वो प्ले हो पाएगा। अब देखिए कैसे होने वाला है जरा उसकी बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो मैं अपने सिस्टम के अंदर चलता हूँ। अब जब भी आपको अपने सिस्टम के साथ काम करवाना है, यस सिस्टम के अंदर कोई यहाँ पर फोल्डर पड़ा है, उस फोल्डर के अंदर की किसी चीज को एक्सेस करना है यहाँ पर, तो आप क्या करते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम मॉड्यूल को इंपोर्ट करते हैं और ऑपरेटिंग सिस्टम मॉड्यूल के साथ ही क्या करते हैं, काम करते हैं। अच्छा देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम मॉड्यूल के साथ मुझे काम करना है तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और इंपोर्ट कीवर्ड लगा के ऑपरेटिंग सिस्टम जो मॉड्यूल है इसको क्या करता हूँ, यहाँ पर कॉल कर देता हूँ अपने सिस्टम के अंदर, इस प्रोग्राम के अंदर। तो मैंने ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या किया है, यहाँ पर कॉल कर दिया है। अब देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम को कॉल करने के बाद अब देखिए यहाँ पे मुझे क्या लगाना पड़ेगा, यहाँ पे मैं if else लगा सकता हूँ जिसके थ्रू मेरे पास काम होगा। तो मैं लगा रहा हूँ एलिफ, एलिफ के अंदर लगा रहा हूँ यहाँ पर आपके पास देखिए प्ले सॉन्ग, प्ले यहाँ पे लगाऊँगा, यहाँ पर सॉन्ग लगा देता हूँ यहाँ पर। ओके, तो मैंने यहाँ पे क्या लगाया, प्ले सॉन्ग लगा दिया यहाँ पर कि यदि आपके पास क्या होगा, एक सॉन्ग आपके पास क्या होगा, प्ले हो जाएगा यहाँ पर।
अब यहाँ पर बात करें, देखिए सॉन्ग लगा सकते हैं, म्यूजिक लगा सकते हैं, जो भी आपको कीवर्ड लगाना है वो लगा सकते हैं आप यहाँ पर। ओके, अब मैंने यहाँ पे लगाया और मैं करूंगा इन, और इन के किसके अंदर होना चाहिए, डेटा वन के अंदर होना चाहिए। अब देखिए आपने क्या किया है, यहाँ पर बात करें, आपने ऑपरेटिंग सिस्टम मॉड्यूल को यूज किया है। अब ऑपरेटिंग सिस्टम को मॉड्यूल को यूज करते वक्त अब यहाँ पे आपको क्या करना है, उससे रिलेटेड काम करना है। सबसे पहले देखिए आपका जो सॉन्ग है वो कौन से फोल्डर में पड़ा है, उसकी आपको क्या चाहिए, आपको यहाँ पर एड्रेस चाहिए। तो मैंने यहाँ पे लिया एड्रेस। एड्रेस मतलब आपके पास बात करें यहाँ पर, ये जो आपके पास है, देखिए ये सॉन्ग आपके पास कहाँ पर है, डी ड्राइव में अंदर जाके गौरव फोल्डर के अंदर, फिर आपका सॉन्ग फोल्डर के अंदर आपके पास पड़ा है यहाँ पर, ये चाहिए आपको यहाँ पर। तो मैंने क्या लिया यहाँ पर, मतलब जो आपका एड्रेस है, एड्रेस मतलब कहाँ पे पड़ा है उसका ये ले लिया मैंने यहाँ पर। तो मैंने क्या किया, इसको कॉपी किया यहाँ पर एड्रेस को। अब देखिए कॉपी एड्रेस को किया कॉपी यहाँ पर, क्लियर, और इसको बना देता हूँ स्ट्रिंग। तो मैंने क्या किया यहाँ पर एड्रेस को बना दिया स्ट्रिंग। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर, अब देखिए ये जो आपने एड्रेस बनाया है, इस एड्रेस को क्या करना है, मुझे ओपन कराना है। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर, आपके पास देखिए सॉन्ग, आपके पास एक कीवर्ड बनाऊंगा, मतलब एक वर्ड बनाऊंगा, जिसके अंदर मैं क्या करूंगा, ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर क्या है, एक लिस्ट कीवर्ड है, उसको यहाँ पे ओपन करेंगे। वो क्या करेगा यहाँ पर, ये जो सॉन्ग के आपने जो भी एड्रेस दिया है, इस एड्रेस पे जाएगा और एड्रेस पे जाने के बाद क्या करेगा, उसके अंदर जो भी चीजें हैं उनको देखेगा और उनकी एक लिस्ट बनाएगा, और उस लिस्ट के अंदर आपसे क्या काम करवाना है उसके अंदर वो आपको काम करना है। तो मैं क्या करूंगा, एक लिस्ट बनवाऊंगा यहाँ पर, और लिस्ट बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, एक कीवर्ड का यूज करूंगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पर आपके पास बात करें, यहाँ पर लिस्ट, आपके पास बात करें यहाँ पर लिस्ट सॉन्ग के नाम से मैंने क्या किया, कीवर्ड बना दिया है। ओके, लिस्ट सॉन्ग के नाम से मैंने क्या किया, एक वेरिएबल बना दिया है, जिसके अंदर आपके पास क्या आएगी, लिस्ट आएगी पूरी की पूरी। अब लिस्ट आ गई, देखिए लिस्ट कौन लाएगा आपके पास, ऑपरेटिंग सिस्टम लाएगा, और उसके लिए हम क्या करेंगे, लिस्ट फंक्शन का यूज करेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ लिस्ट और यहाँ पे लगा रहा हूँ डिस, ये आपके पास क्या है, उसका एक फंक्शन है। इस फंक्शन के अंदर मैं क्या करूंगा, ऐड जो आपके पास एड्रेस है उसको यहाँ पे सेंड कर दूंगा, ताकि वहां से जो डेटा है वो एक लिस्ट फॉर्मेट में आए। अच्छा, यदि आपको ये चेक भी करना है तो मैं यहाँ पे लगाता हूँ प्रिंट, और प्रिंट क्या करता हूँ, लिस्ट आपका सॉन्ग, कि मतलब आपका जो है यहाँ पर है लिस्ट कौन कौन से है सॉन्ग के अंदर, वो आप नाम बता दीजिए। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो मेरी फाइल है, मतलब जो लिस्ट के अंदर बहुत सारी फाइल्स आई होगी सॉन्ग के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मेरी तीन फाइल्स पड़ी है सॉन्ग के अंदर, तो उनमें से वो कौन सी फाइल को मुझे प्ले करवाना है उसको हम करेंगे यहाँ पर। उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर स्टार्ट फाइल के नाम के यहाँ पर एक फंक्शन है उसको कॉल करूंगा। ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर एक स्टार्ट फाइल है हमारे पास एक फंक्शन, उसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, फाइल को स्टार्ट कर सकते हैं। अब वो कैसे लगाना है जरा बात करते हैं यहाँ पर। देखिए ओ एस डॉट यहाँ पे लगाना है S T A R T start, और यहाँ पे लगाना है फाइल। स्टार्ट फाइल फंक्शन आ गया। स्टार्ट फाइल फंक्शन आने के बाद अब क्या लगाना है आपके पास, यहाँ पर आपका जो पाथ है, यस, आपको लगाना है O S dot path dot join.
ये आपने लगाया यहाँ पर। O S dot path of joins आपने लगाया यहाँ पर फ़ंक्शन। इसके अंदर आपको क्या देना है, यहाँ पर बात करें तो आपको देना है यहाँ पर एड्रेस। दूसरा आपका ये जो सॉन्ग लिस्ट है, यहाँ पर बात करें, इस लिस्ट में से कौन सा सॉन्ग प्ले कराना है वो देना है। तो यहाँ पर देखिए मैं दे रहा हूँ एक तो आपका एड्रेस, कॉमा लगाए यहाँ पर, दूसरा देना है यहाँ पर आपको देना है सॉन्ग की लिस्ट देनी है। तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ आपका देखिए सॉन्ग लिस्ट। अब सॉन्ग की लिस्ट में से मुझे कौन सा यहाँ पर प्ले करवाना है, तो मैंने कहा यहाँ पर देखिए ज़ीरो नंबर वाला जो है वो आप क्या करें प्ले कर दें। क्लियर, ये मैंने यहाँ पर दे दिया। मैं इस प्रोग्राम को करता हूँ सेव करता हूँ, और सेव करने के बाद देखिए आप इस प्रोग्राम को रन करते हैं यहाँ पर। तो मैं क्या कर रहा हूँ, voice assistant को यहाँ पे कॉल करता हूँ, voice assistant dot P Y को यहाँ फंक्शन लगाता हूँ, प्ले सॉन्ग। अच्छा देखिए यहाँ पे बोला गया है module O S has no attribute of list dist. Okay, आपने यहाँ पर लिस्ट आपके पास बात करें डायरेक्टरी आपको यहाँ पर लिखना था, लिस्ट डिस्ट लगा दिया मैंने यहाँ पर। ओके, यहाँ पे बात करें फंक्शन डी एस आर। ओके, चलिए यहाँ पे प्रोग्राम को फिर से रन कराते हैं यहाँ पर। Okay, enter play song. Okay, देखिए ऑटोमेटिकली आपका जो सॉन्ग है वो आपका इसका होगा प्ले हो चुका है। क्लियर, ओके, तो देखिए ये आपका क्या होगा सॉन्ग आ चुका है, और सॉन्ग की प्रॉपरली पूरी एक लिस्ट आ चुकी है। देखिए यहाँ पर आपका देखिए भाई का बर्थडे आपका जो है पहला सॉन्ग है, दूसरा आपका ये सॉन्ग है, तीसरा आपके पास बात करें आपके पास ये सॉन्ग है। इसमें से जो भी आपको प्ले करवाना है उस लिस्ट का आपको क्या देना है, नंबर देना है। और लिस्ट के अंदर हम बात करें तो लिस्ट का इंडेक्स नंबर जो होता है वो आपका जीरो वन टू थ्री होता है। तो पहला सॉन्ग आपको यदि प्ले करवाना है तो जीरो देना पड़ेगा, दूसरा करवाना है तो आपको वन देना पड़ेगा, तीसरा करवाना है तो उसके हिसाब से लगा सकते हैं। जस्ट लाइक मैं दूसरा करवाना चाहता हूँ तो आपको वन देना पड़ेगा यहाँ पर। और यदि मैं इस प्रोग्राम को फिर से चलाऊँ, देखिए दूसरा आपका कौन सा है, आ, मेरे दिल यहाँ वाला सॉन्ग है आपका यहाँ पर, चलाएं यहाँ पर प्ले सॉन्ग। देखिए यहाँ पर ये जो सॉन्ग है वो चालू हो चुका है। क्लियर, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, आपका जो दूसरा सॉन्ग है उसको भी प्ले कर सकते हैं। तो ये हमारे पास आ चुका है। अब देखिए यहाँ पर बात करें, देखिए ये हमारे पास सब कुछ आ चुका है। अब मैं चाहता हूँ ये प्रोग्राम है इसे एग्जिट कर लिया जाए। क्लियर, अब देखिए यहाँ पर बात करें तो गो टू स्लिप आप यहाँ पर डालते हैं, ऐसा कुछ आपको देता है। मेरा जो प्रोग्राम है वो क्या हो जाना चाहिए, एग्जिट हो जाना चाहिए। अब प्रोग्राम एग्जिट हो जाना चाहिए, इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर बात करें तो मैं एक एग्जिट लगा दूंगा। लेकिन पहली बात तो यहाँ पर एग्जिट करना कहाँ से है, क्योंकि आपका जो प्रोग्राम है वो ऑटोमेटिकली एक बार रन होता है फिर उसके बाद एग्जिट हो जाता है। देखिए voice assistant जब भी हम बनाते हैं तो ये जो प्रोग्राम है वो कंटिन्यूसली लूपिंग के साथ चलना चाहिए। तो पहली चीज मुझे क्या लगानी है, यहाँ पे लूप सिस्टम लगाना है। अब लूप लगाना है तो मुझे इनफाइनाइट लूप लगाना पड़ेगा। क्यों? देखिए एक प्रोग्राम स्टार्ट हुआ, फिर आपका दूसरा प्रोग्राम को आपको वापस इंस्ट्रक्शन देंगे तो दूसरा प्रोग्राम स्टार्ट होगा, तीसरा प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन होगा, चौथा इंस्ट्रक्शन होगा, चौथा फिर पांचवा, इस तरह से ये प्रोग्राम कंटिन्यूसली चलता रहना चाहिए। क्लियर, आपका प्ले सॉन्ग करा, प्ले सॉन्ग हो गया यहाँ पर, दूसरा आपने दिया, आपने इंस्ट्रक्शन दिया, दूसरे के हिसाब से काम किया, तीसरा इंस्ट्रक्शन दिया, तीसरे के साथ काम करा, इस तरह से आपका काम होना चाहिए। क्लियर, लेकिन यहाँ पे बात करें ये लूपिंग सिस्टम हमें कहाँ देना है, तो ये लूपिंग सिस्टम आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। और उसके लिए मैं यहाँ पे क्या यूज करूंगा, वाइल लूप का यूज करूंगा यहाँ पर।
तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ वाइल लूप आपके पास यहाँ पर बात करें तो मैं लगा रहा हूँ यहाँ पे वाइल। अब देखिए वाइल के अंदर इनफाइनाइट लूप मुझे चलाना होता है, तब मैं यहाँ पे करता हूँ वाइल ट्रू का यूज। तो यहाँ पे मैं दूंगा वाइल ट्रू। ओके, मैंने क्या दिया यहाँ पर वाइल ट्रू दे दिया है, और इस वाइल ट्रू के अंदर ये जितना भी अब तक मैंने प्रोग्राम लिखा है, क्लियर, तो ये जितना भी प्रोग्राम लिखा है इस वाइल ट्रू के अंदर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इसे शिफ्ट कर दूंगा। तो मैंने क्या किया, ये वाइल ट्रू के अंदर मैंने क्या किया, प्रोग्राम को शिफ्ट कर दिया। लेकिन अब इस प्रोग्राम से मुझे एग्जिट भी करना है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक एग्जिट ऑप्शन बनाऊंगा यहाँ पर, उसका यूज करूंगा। अब देखिए एग्जिट ऑप्शन कैसे यूज करना है, जरा बात करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, एक एलिफ कंडीशन के बाद मैं एक और एलिफ कंडीशन लगा देता हूँ यहाँ पर। ओके, एलिफ कंडीशन, और यहाँ पर एग्जिट के लिए कुछ भी लगा सकते हैं, एग्जिट लिख सकते हैं यहाँ पर। ओके, तो मैंने लिखा एग्जिट, ओके, और इन, और कहाँ लगाना है, डेटा वन में अंदर लगाना है। और यहाँ पे मैं क्या करूंगा, ब्रेक और कंटिन्यूस दो आपके पास क्या होता है, सिस्टम होता है, जिसके थ्रू क्या होता है, ब्रेक के अंदर ब्रेक हो जाता है, कंटिन्यूस के अंदर कंटिन्यूसली चलता रहता है प्रोग्राम आपका यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे करूंगा ब्रेक का यूज करूंगा यहाँ पर, और मैं यहाँ पे देखिए ब्रेक का यूज कर रहा हूँ। ओके, ब्रेक का यूज किया, और ब्रेक से पहले मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर ये मुझे कुछ बोले, थैंक यू लिखते हैं यहाँ पर, या फिर कुछ और भी चीजें आप बुलवाना चाहते हो वो बोल सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं कॉल करूंगा किसको, यहाँ पर आपके पास देखिए स्पीच वाले फंक्शन को वापस कॉल करूंगा, और कॉल करने के बाद यहाँ डालूंगा, और यहाँ डालने के बाद मैं इसके अंदर लिखूंगा यहाँ पर thank you, clear, thank you, clear.
तो यहाँ पर हमने क्या किया, देखिए एग्जिट लगा दिया यहाँ पर, और देखिए हमने क्या कर रखा है यहाँ पर वाइल के लिए यहाँ पे लूप लगाया है, जो कि क्या करेगा इनफाइनाइट टाइम के लिए चलेगा, और इसके लिए हमने क्या किया है एग्जिट बटन बना रखा है। ओके, मैं इसको एक बार सेलेक्ट करके एक इंडेंटेशन और दे देता हूँ यहाँ पर, ताकि कोई एरर ना आए यहाँ पर। ओके, तो ये चल चुका है हमारा प्रोग्राम। अब देखिए इसको ट्रायल करते हैं यहाँ पर, मैं प्रोग्राम को सेव कर चुका हूँ एंड ट्रायल करते हैं यहाँ पर। तो देखिए हमने क्या क्या लगा रखा है यहाँ पर, बात कर लें your name and old are you and time वगैरह लगा रखा है और एग्जिट के लिए लगा रखा है। क्लियर। तो चलिए इसको यहाँ पर रन करते हैं और देखिए voice assistant dot P Y के नाम से यहाँ पर है। एंटर करता हूँ यहाँ पर ओपन यूट्यूब। ओके, तो ये यूट्यूब चल चुका है हमारा यहाँ पर। ओके, मैं यूट्यूब को यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, बंद कर रहा हूँ अभी तो। देखिए उसके बाद भी ये लिसन कर रहा है यहाँ पर एग्जिट।
Thank you.
Okay, तो देखिए ये एग्जिट जो है वो यहाँ पर क्या कर रहा है, काम कर रहा है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एग्जिट बना सकते हैं। देखिए कंटिन्यूसली आपका सर्च कर रहा है और हमारी जो लैंग्वेज है उसको सर्च भी कर रहा है। और देखिए इस बीच में मैंने आपसे बोला था कि देखिए यूट्यूब हमारा यहाँ पर <laughs> मैं यूट्यूब पर यहाँ पर ये सब कुछ सुन रहा था यहाँ पर। इसके साथ साथ मैं बात करूँ, देखिए यूट्यूब सर्च कराया, एग्जिट, ये सारी चीज़ें भी इसने क्या की है यहाँ पर आपके पास रिकर्स कर दिए यहाँ पर रिकॉग्नाइजिंग के लिए, और यहाँ पर प्रिंट भी कर दिए। क्लियर। तो यहाँ पर हमारे पास क्या कर रहा है, ये आपके पास कंटिन्यूसली प्रोग्राम चल रहा है। यदि आप इसे बंद नहीं करेंगे तो ये चलता रहेगा यहाँ पर। और जस्ट लाइक देखिए यहाँ पर एक बार और टेस्ट करते हैं यहाँ पर, what is your name,
My name is Peter.
How old are you,
I am two years old.
open YouTube. देखिए ये ओपन यूट्यूब कर चुका है यहाँ पर। ओके एंड देन बात करूँ यहाँ पर तो यहाँ पर क्या सुन रहे हो आप? देखिए यहाँ पर यूट्यूब के फिर से सर्च हो चुका है क्योंकि यूट्यूब यहाँ पर है इस पूरी सेंटेंस के अंदर, इसलिए यहाँ पर क्या कर रहा है, सर्च कर रहा है। एग्जिट, Okay तो ये हमारे पास आ चुका है।
Thank you.
ओके और इस तरह से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं। ये कंटिन्यूसली आपका प्रोग्राम जो है वो चलता रह रहा है यहाँ पर। ओके तो इस तरह से आपके पास क्या है, प्रोग्राम चल रहा है। ओके अब आप चाहें तो इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, टाइम डिले दे सकते हैं यहाँ पर। अब देखिए टाइम को डिले देना मतलब आपका जो प्रोग्राम है वो कंटिन्यूसली चल रहा है, वो उसने सुना, उसने यहाँ पर रिकॉग्नाइज किया, चलता रह गया। लेकिन अब आप चाहते हैं यहाँ पर एक डिले आ जाए, यहाँ पर आपका पहला प्रोग्राम चले, हाथों हाथ रिकॉग्नाइज नहीं करें, कुछ टाइम यहाँ पर ले, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर टाइम मॉडल लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इंपोर्ट करूंगा और इंपोर्ट क्या करूंगा, यहाँ पर टाइम कर देता हूँ। ओके इंपोर्ट टाइम करने पर क्या होगा, ये टाइम मॉड्यूल इंपोर्ट हो जाएगा। अब देखिए टाइम मॉड्यूल के अंदर आपके पास बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। उन फंक्शन के अंदर मैं बात करूं, देखिए स्लिप फंक्शन होता है। स्लिप फंक्शन क्या करता है कि आपका जो प्रोग्राम है उसको दोबारा रन कराने के लिए, यस, उसको दोबारा रन कराने के लिए कुछ टाइम डिले लेता है। अब देखिए दोबारा टाइम का डिले क्या लेता है, यहाँ पर बात करें तो जितना आप यहाँ पर टाइम देंगे उतने का टाइम का क्या होगा, डिले आ जाएगा। इसके अंदर जो टाइम होता है वो सेकंड के अंदर चलता है। तो हमने क्या किया, यहाँ पर टाइम ले लिया यहाँ पर। अब आप चाहें जहां पर इसे लगा सकते हैं, जैसे देखिए ये इफ एल्स है, इफ कंडीशन का आपके पास काम हो जाएगी, उसके बाद एक टाइम डिले हो जाना चाहिए और उसके बाद आप क्या करें, यहाँ पर इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट होना चाहिए, दूसरा प्रोग्राम आपके पास चलना चाहिए। तो यहाँ पर आप क्या देख सकते हैं, टाइम डिले दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं ब्रेक के बाहर ही दे सकता हूँ, आप चाहें तो आप ब्रेक के अंदर भी दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, टाइम डिले दे रहा हूँ यहाँ पर। अब देखिए टाइम डिले कैसे देना है जरा उसको समझते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर आपको लगाना है टाइम डॉट स्लिप, यहाँ पर लगाना है और स्लिप कितने टाइम का देना है वो आप यहाँ दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या लगा रहा हूँ, देखिए यहाँ पर लगा रहा हूँ टाइम, उसके बाद लगा रहा हूँ डॉट और उसके बाद लगा रहे हैं यहाँ पर स्लिप फंक्शन। तो यहाँ पर मैं कर रहा हूँ स्लिप फंक्शन लगा रहा हूँ यहाँ पर, और स्लिप फंक्शन के अंदर मैं दूंगा कितने टाइम का डिले चाहिए यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ कि फाइव सेकंड का आपके पास क्या आना चाहिए, यहाँ पर डिले आना चाहिए। देखिए आपकी जो कंडीशन है वो पहले ट्रू होगी, ट्रू होने के बाद यदि आपके पास प्रोग्राम यहाँ पर चलेगा, उसके बाद वो क्या करेगा, बाहर आएगा। बाहर आएगा तो उससे क्या दिखेगा, एक स्लिप टाइम दिखेगा। स्लिप टाइम कितने सेकंड का है यहाँ पर, फाइव सेकंड का यहाँ पर स्लिप टाइम देखा है। तो ये फाइव सेकंड के बाद क्या करेगा, ऑटोमेटिक वापस दोबारा रन करेगा, लेकिन फाइव सेकंड का क्या आएगा, यहाँ पर एक डिले आएगा यहाँ पर। तो ये डिले आप यहाँ पर लगा सकते हैं। क्लियर। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर हमने सब कुछ लगा रखा है। यदि आप चाहें तो इसके अंदर और भी चीजें यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इंक्लूड कर सकते हैं। तो एक बार के लिए मैं यहाँ पर इसको स्टार्टिंग कर देता हूँ यहाँ पर। ओके, और यहाँ पे जो एल्स कंडीशन जो हमने बनाई है इसको भी हम क्या करते हैं यहाँ पर स्टार्ट कर देते हैं। क्लियर। तो ये मैंने यहाँ पर लगा दिया है। ओके, तो अब देखिए यहाँ पर लोअर केस के अंदर मैं काम करता हूँ, इन लगा देता हूँ यहाँ पर। ओके, इन पीटर होना चाहिए यहाँ पर। तो एक काम करते हैं, इसको भी थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। क्लियर। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इसको आगे दे देता हूँ और इसको पीछे दे देता हूँ। इन आपके पास क्या हो, आपके पास इस केसेस के अंदर ये मिलना चाहिए आपको।
ओके, आपका जो वॉइस रिकॉग्नाइजर है उसके अंदर हे पीटर आपको दिख जाए तो आपके पास काम हो जाना चाहिए, नहीं तो काम नहीं होना चाहिए। और देखिए इंडेंटेशन के अंदर प्रॉब्लम ना आए, इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक और इंडेंटेशन यहाँ पे लगा देता हूँ। क्लियर? तो इस तरह से ये प्रोग्राम जो है ये बन चुका है। इसके अंदर आप और चीज़ें चाहें तो वो इंक्लूड कर सकते हैं। जस्ट लाइक मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगा यहाँ पर कि आप मेल भेज सकते हैं, व्हाट्सअप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो देखिए आपका जितने भी मैंने मल्टीपल प्रोग्राम यहाँ पर बनाए हैं उन सारे मल्टीपल प्रोग्राम को आप यहाँ पर वन बाय वन यहाँ पर ऐड ऑन कर सकते हैं और उसके बाद अपने वॉइस कमांड के थ्रू उसे क्या कर सकते हैं, एक्टिवेट कर सकते हैं। क्लियर? तो ये ऑलमोस्ट हमारा प्रोग्राम बन चुका है यहाँ पर। ओके, और यहाँ पर हमने क्या किया, सारी की सारी चीजें डाल दी है जो मुझे यहाँ पर जरूरत थी। तो सबसे पहले क्या करेगा, हे पीटर यहाँ पर सर्च करेगा, हे पीटर मिलेगा तो काम करेगा, नहीं तो वो क्या देगा, थैंक यू देगा यहाँ पर। क्लियर? ये सब कुछ होगा यहाँ पर। चलिए एक बार प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करा देते हैं यहाँ पर। तो प्रोग्राम चलाया यहाँ पर, hey Peter open YouTube. Okay, hey Peter भी काम कर रहा है, ओपन यूट्यूब भी काम कर रहा है। क्लियर? अब देखिए एग्जिट, देखिए डिले आया ना यहाँ पर। ओके, नॉट अंडरस्टैंडिंग, उसने हमने अंडरस्टैंड नहीं किया है और वो क्या कर चुका है, बाहर आ चुका है। क्लियर? तो यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर ये नॉट अंडरस्टैंडिंग के ऊपर वो क्या कर रहा है, यहाँ पर बाहर आ रहा है। तो इस बाहर को हम यहाँ पर रोक सकते हैं यहाँ पर, और इसके अंदर क्या लगा सकते हैं, एक वाइल लूप लगा सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, वाइल लूप लगा सकते हैं इस पूरे प्रोग्राम के अंदर, जिससे क्या होगा, यहाँ पर जब भी वो अंडरस्टैंडिंग नहीं दिखेगा यहाँ पर तो वो बाहर नहीं आएगा, वो क्या करेगा, कंटिन्यूसली उसे सर्च करता रहेगा। क्लियर? ये भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं यहाँ पर। ओके, चलिए एक बार और देखते हैं, यहाँ पर बात करते हैं। हेलो, ओके, हेलो और थैंक्स आ चुका है यहाँ पर, क्योंकि हेलो के ऊपर हमने प्रोग्राम नहीं बनाया है। हमने क्या नाम दिया है हमारे असिस्टेंट का, यहाँ पर हमने असिस्टेंट का नाम दिया है पीटर। तो वो पीटर बनेगा तभी वो क्या करेगा, काम करेगा, नहीं तो वो क्या करेगा, काम ही नहीं करेगा। अच्छा एक काम करते हैं, यहाँ पर इसकी जो टाइमिंग डिले है इसको थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं ताकि थोड़ा और अच्छे स्मूथली वर्क करे। तो मैं टाइम डिले को और थोड़ा बढ़ा देता हूँ यहाँ पर। ओके, और अब चलाते हैं यहाँ पर इस प्रोग्राम को। हे पीटर, ओके, यहाँ पे इसने बेटा रिकॉग्नाइज किया है। Hey Peter open YouTube, delay दिया, देखिए अभी तक रिकॉग्नाइज नहीं हुआ, यहाँ पर ही है अभी तक। ओके, वो आपका क्या करेगा, टेन सेकंड का पूरा डिले लेगा यहाँ पर। क्लियर? अभी तक ओपन यूट्यूब है। Okay, exit.
Thank you.
Okay, ये देखिए इस तरह से आप अपना सेल्फ का क्या कर सकते हैं, voice assistant बना सकते हैं। अब देखिए इसके अंदर आपको एड ऑन क्या-क्या करना है जो आप अपनी इच्छा से एड ऑन कर सकते हैं, लेकिन बेसिक बेसिक जो चीजें हैं वो आप यहाँ पर ले चुके हैं। क्लियर? सबसे पहले हमने क्या किया है, यहाँ पर इस voice assistant का एक नाम दिया जो कि नाम क्या था, हे पीटर। आप चाहें तो कुछ और दे सकते हैं यहाँ पर, आपका जो भी नाम देना है, जस्ट लाइक यहाँ पर मार्केट के अंदर हमारे पास बहुत सारे voice assistant मिलते हैं यहाँ पर, तो आप उनका भी नाम दे सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर बात करें तो आप अपना खुद का बना रहे हैं तो आप अपना खुद का नाम भी दे सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद मैं बात करूँ यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर मैंने नेम दिया है, हाउ ओल्ड आर यू दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर और चीज़ बात कर सकते हैं, आप यहाँ पर जोक सुन सकते हैं। प्लस यहाँ पर जैसा मैंने आपको बताया था कि आप व्हाट्सएप को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ईमेल को भी ऐड कर सकते हैं। इसके लिए हमारी अलग अलग क्या कर रखी है, वीडियो बना रखी है। उस वीडियो के अंदर हमने जो मॉड्यूल का यूज किया है वो मॉड्यूल आप यहाँ पर लगाएंगे और उसके अंदर क्या फंक्शनैलिटी हमने लगाई है वो सारी फंक्शनैलिटी आप यहाँ पर इफ एल्स के अंदर ऐड ऑन करते रहेंगे। तो उससे क्या होगा, यहाँ पर आपका जो प्रोग्राम है वो थोड़ा बड़ा बन जाएगा और आप अपने हिसाब से voice assistant बना सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि आप अपना सेल्फ का जो voice assistant है वो कैसे बना सकते हैं, यहाँ पर किस तरह से क्या-क्या चीजें ऐड ऑन कर सकते हैं। अब बस आपको क्या करना है, इफ एल्स लगाना है और इफ एल्स लगाते हुए क्या करना है, वर्क करना है, क्लियर। और आप चाहें तो इसकी फीमेल वॉइस भी बना सकते हैं। आप क्या करें, जीरो को हटा के वन लगा दें तो आपका क्या होगी, फीमेल वॉइस आ जाएगी यहाँ पर, और फीमेल वॉइस है यहाँ पर ज़ारा की। अभी जो आप यहाँ पर सुन रहे हैं वो पर्सन है डेविड, और यहाँ पर बात करें फीमेल के लिए तो फीमेल है यहाँ पर ज़ारा, जिसकी आप आवाज लगा सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि किस तरह से आप अपना सेल्फ का जो voice assistant है वो यहाँ पर बना सकते हैं, क्लियर। तो इस तरह से आप अपने और भी मॉड्यूल को ऐड ऑन कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जहां पे हम क्या करेंगे और भी मजेदार मजेदार Python के प्रोजेक्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, टिल then good bye.